Very good morning to all of you. Uh, आज के इस सेशन में हम लोग करने वाले हैं Biotechnology and its principles. तो ये क्या, तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आज हम लोग करेंगे Biotechnology principles and processes, Biotechnology and its application. Clear? पहले करेंगे हम लोग good morning Brajesh Kumar, Brajesh Kumar ji very good morning. पहले हम लोग बात करेंगे यहाँ पर प्रिंसिपल्स की बाय एनसीईआरटी, और फिर हम लोग बात करेंगे। यस ब्रजेश भैया very good morning, very good morning. तो जल्दी से ब्रजेश भाई थोड़ा सा इसको शेयर करो और सारे बच्चा पार्टी लोग आ जाओ। तो यहाँ पर हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं। Yes, Nidhi Uttam, Akhilesh Dwivedi, doctor Shubham, good morning, good morning to all of you, very good morning. Yes, तो सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस सेशन में। आ, क्या हाल है बच्चा पार्टी, मजा मा? तो Shubham ji good morning, Vikas Chaudhary ji very good morning बच्चा party. Yes, Vikas Chaudhary, doctor Shubham, Nidhi Uttam, Akhilesh Dwivedi, Brajesh Kumar, yes भैया, पीयूष भैया वेरी गुड मॉर्निंग। तो आज का ये जो सेशन है हमारा, इसमें हम लोग करने वाले हैं Biotechnology principles and processes, है ना। चलिए आते हैं पहले एनसीईआरटी से क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे यहाँ पर बायोटेक्नोलॉजी क्या है। तो बायोटेक्नोलॉजी की अगर हम लोग बात करें तो बायोटेक्नोलॉजी क्या होता है बेटा जी? आ, हमारी एनसीईआरटी कहती है कि किसी ऑर्गेनिज्म, ऑर्गेनिज्म और एंजाइम, ऑर्गेनिज्म और एंजाइम्स का यूज करके ह्यूमन वेलफेयर के लिए कोई प्रोसेस करना, प्रोसेस बनाना या कोई प्रोडक्ट बनाना, इसे हम बायोटेक्नोलॉजी कहते हैं। ठीक है ना सर? बताइए अंजलि, ब्रजेश, दीवान भैया, ब्रजेश कुमार, विकास भैया, बताइए बायोटेक्नोलॉजी के कितने व्यू हैं? How many views according to NCERT? Biotechnology के कितने व्यूज हैं?
यस, एक टेक्निकल व्यू है, एक, एक आपका ट्रेडिशनल व्यू है और एक हमारा मॉडर्न व्यू है। तो ट्रेडिशनल व्यू में क्या आता है, अगर हम दूध से दही बना रहे हैं, ठीक है, स्मॉल क्वांटिटी में, तो वो हमारा कैसा है, वो हमारा है, अ, ट्रेडिशनल व्यू। और अगर उसी चीज को हम लार्ज क्वांटिटी में बना रहे हैं तो वो हमारा क्या है, मॉडर्न व्यू कहलाता है, ठीक है ना सर। तो यहाँ पर कह रहा है कि, अ, आपका sense in making, making the curd, beer and wine, है ना, इनका जैसे कह रहा है दूध बनाना, आपका ब्रेड बनाना, वाइन बनाना, अगर स्मॉल क्वांटिटी में बना रहे हैं तो ये हमारा ट्रेडिशनल व्यू है। लेकिन इसी चीज को अगर हम लार्ज क्वांटिटी में बना रहे हैं, कैसे बना रहे हैं, अगर हम इसी चीज को बना रहे हैं, प्रोसेस को लार्ज क्वांटिटी में, कर्ड, बियर, वाइन को लार्ज क्वांटिटी में बना रहे हैं, या कह रहा है कि हम क्या यूज कर रहे हैं इसके लिए, हम इसके लिए यूज कर रहे हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, एंड कह रहा है ऑन द लार्ज स्केल, किसके लिए सर, लार्ज स्केल, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, मॉडर्न व्यू कहते हैं। मॉडर्न व्यू ऑफ बायोटेक्नोलॉजी की अगर हम बात करें तो इसमें यहाँ पर कह रहा है सर कि हम इंक्लूड करते हैं बायोटेक्नोलॉजी में, कह रहा है जैसे इन विट्रो फर्टिलाइजेशन है, जैसे टेस्ट ट्यूब बेबी जिन्हें कहते हैं, या सिंथेसिस ऑफ जीन की बात करते हैं, and use of gene, developing of DNA vaccine, correcting of gene defect, and ये सारी चीजें किसमें आती हैं, मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी में आती हैं। क्लियर है सर? देन इसके बाद बताइए सर आपका ई एफ बी का फुल फॉर्म क्या है? ई एफ बी का full form, what is the full form E F B? E F B का फुल फॉर्म क्या है बताओ बच्चा party, what is the full form of E F B? E F B का फुल फॉर्म क्या है जल्दी से बताइए। ई एफ बी का फुल फॉर्म क्या है भैया? ई एफ बी का फुल फॉर्म है European Federation of Biotechnology. European Federation of Biotechnology क्या कहती है? ये कहती है इंटीग्रेशन ऑफ, क्या कह रहा है, इंटीग्रेशन ऑफ, क्या कह रहा है कि दो व्यू को आपस में मिलाना, मॉडर्न व्यू और ट्रेडिशनल व्यू को आपस में क्या करना, कंबाइन, कंबाइन कर दिया इन्होंने। ई एफ बी ने क्या किया, कंबाइन किया, इन्होंने कहा integration of natural science and organism and cell and part of their पर मॉलिक्यूलर एनालॉग का, अ, यूज करके किसी प्रोडक्ट को बनाना या किसी प्रोसेस को करना, ये क्या कहलाता है, ये कहलाता है बायोटेक्नोलॉजी। ठीक है, बायोटेक्नोलॉजी के प्रिंसिपल्स कितने हैं जल्दी से बताइए। How many principles of biotechnology, जल्दी से बताइए। बायोटेक्नोलॉजी के प्रिंसिपल्स कितने हैं जल्दी से, बायोटेक्नोलॉजी के प्रिंसिपल्स कितने हैं बच्चा पार्टी, जल्दी, दो प्रिंसिपल्स हैं, एक हमारा है जेनेटिक इंजीनियरिंग और दूसरा है हमारा बायो प्रोसेसिंग इंजीनियरिंग। अच्छा बताइए ट्रेडिशनल, ट्रेडिशनल व्यू क्या बोला मैंने, मैंने कहा ट्रेडिशनल, अ, एक आपकी होती है जिसे हम लोग कहते हैं ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन और एक होती है बायोटेक्नोलॉजी। ट्रेडिशनल हाइब्रिड, हाइब्रिडाइजेशन का ड्रॉबैक क्या है?
ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन का ड्रॉबैक क्या है बताइए? ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन का ड्रॉबैक क्या है बताइए? ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन का ड्रॉबैक क्या होगा बच्चा पार्टी? ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन का ड्रॉबैक क्या होगा जल्दी से बताइए। ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन का ड्रॉबैक क्या होगा? What is the drawback of traditional hybridization? जल्दी से बोलो बच्चा, ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन का ड्रॉबैक क्या होगा? ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन का ड्रॉबैक क्या होगा? इनब्रीडिंग। ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन का ड्रॉबैक होगा कि यहाँ पर क्या होता है, हमारा डिजायरेबल के साथ साथ अनडिजायरेबल करेक्टर भी मिलता है। इनब्रीडिंग डिप्लीशन नहीं, ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन का ड्रॉबैक है। ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन जो हमने पढ़ा है उसका ड्रॉबैक क्या है? उसका ड्रॉबैक ये है ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन का कि इसके थ्रू हमें क्या होता है, डिजायरेबल करेक्टर के साथ साथ अनडिजायरेबल करेक्टर भी मिलता है सर, है ना। डिजायरेबल के साथ साथ अनडिजायरेबल करेक्टर भी मिलता है। तो हम बायोटेक्नोलॉजी के थ्रू केवल किस करेक्टर को लेंगे सर? डिजायरेबल करेक्टर को लेंगे। अच्छा बताइए, first time, first time DNA recombinant technology किस साइंटिस्ट ने परफॉर्म करी? उमेश भैया good morning. Unwanted character, yes बिल्कुल सही बात है। चलिए Umesh, Brajesh, all around the, हाँ चलिए बताइए बच्चा पार्टी कि हमारा, हमारा जो, हमारा जो, अ, first time recombinant DNA technology, first, first recombinant DNA किस साइंटिस्ट ने बनाया? फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए किस साइंटिस्ट ने बनाया बताइए उमेश भैया। फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए किस साइंटिस्ट ने बनाया? जल्दी, स्टैनले कोहन्स और हर्बर्ट बोयर ने, बिल्कुल सही बात है। दीवान भैया, अ, रवि राजन साहब, अ, रवि राजन, अ, अ, एंडी हर्बर्ट बोयर, बिल्कुल सही sir. And all round game Cohens ने, अखिलेश द्विवेदी का स्टैनले कोहन्स और बोयर ने। बताइए किस ईयर में बनाया? स्टैनले कोहन्स और हर्बर्ट बोयर साहब ने किस ईयर में, किस ईयर में पहली बार, किस ईयर में पहली बार बनाया था हमारा रिकॉम्बिनेंट डीएनए? बताइए भैया, रिकॉम्बिनेंट डीएनए जो बनाया गया वो किस ईयर में बनाया गया? जल्दी से बताइए किस ईयर में बनाया गया? रिकॉम्बिनेंट डीएनए जो बनाया गया वो किस ईयर में बनाया गया बताइए भैया। ये जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाया गया है जल्दी से बताइए, ये, अ, जल्दी से बताइए भैया, जल्दी से फास्ट बताइए बच्चा पार्टी। रिकॉम्बिनेंट डीएनए जो बनाया गया वो किस ईयर में बनाया गया, फास्ट बताइए। रिकॉम्बिनेंट डीएनए जो बनाया गया <clears throat> किस ईयर में बनाया गया? 1972। स्टैनले कोहन्स और Herbert Boyer 1972 is the right answer, बिल्कुल सही बात है। 1972 में बनाया गया स्टैनले कोहन्स और हर्बर्ट बोयर के द्वारा, एकदम राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट बताइए, नेक्स्ट बताइए आप हमको। <clears throat> यस <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन हमें बताइए आप कि स्टैनले कोन्स और हर्बर्ट बोअर ने होस्ट के रूप में किस बैक्टीरिया को यूज किया था? स्टैनले कोन्स और हर्बर्ट बोअर ने होस्ट के फॉर्म में विकास सिंह, विकास सिंह होस्ट के रूप में विकास, रवि राजन, उमेश, माही वर्मा किसे यूज किया था? किसने किसे यूज किया था? यस, नहीं, साल्मोनेला टाइफीम्यूरियम को नहीं यूज किया था, इन्होंने यूज किया था होस्ट के रूप में ई कोलाई। गलत हो गया भैया क्वेश्चन, होस्ट के रूप में इन्होंने ई कोलाई यूज किया था, याद रखिएगा सर। इन हाँ दूसरा क्वेश्चन है, इन्होंने किससे, हाँ गलत हो गया भैया, सबका गलत हो गया। E coli is the right answer. Brajesh ji, Brajesh ji आपका सही हो गया। यस ब्रजेश कुमार जी बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनेगा सर, ऑलराउंड गेमिंग, यस दीवान साहब, चलिए ब्रजेश कुमार ऑलराउंड गेमिंग। चलिए नेक्स्ट बताइए, इन्होंने जो प्लाज्मिड बनाया था, प्लाज्मिड जो बनाया था वो किस किस बैक्टीरिया से निकाला? इन्होंने जो प्लाज्मिड वेक्टर के फॉर्म में यूज किया था वो किस बैक्टीरिया से निकाला था? इन्होंने जो प्लाज्मिड निकाला था, जो वेक्टर, देन अब हाँ बिल्कुल, अब साल्मोनेला टाइफीम्यूरियम होगा। जो इन्होंने वेक्टर निकाला था, जो प्लाज्मिड निकाला था वो साल्मोनेला टाइफीम्यूरियम से निकाला था। इसका आंसर साल्मोनेला टाइफीम्यूरियम होगा, बिल्कुल सही बात है। तो कह रहा है constructing the artificial recombinant DNA molecule, और प्लाज्मिड इन्होंने साल्मोनेला टाइफीम्यूरियम से लिया था इन्होंने। एंड देन बताइए भैया कि हमारा जो स्पेसिफिक साइट से कट किसे कहते हैं, मॉलिक्यूलर सीजर। डीएनए को कट करने के लिए उन्होंने क्या यूज किया था, मॉलिक्यूलर सीजर किसे कहते हैं बताइए भैया। अभिषेक, अभिमन्यु सिंह ऑलराउंड गेमिंग, अखिलेश द्विवेदी, राजन साहब, डॉक्टर शुभम, उमेश, निधि उत्तम, ब्रजेश कुमार, डॉक्टर दिवाकर दीवान, डॉक्टर रा, दीवान, डॉक्टर ब्रजेश, डॉक्टर अंजलि, शुभम बेहरा, बेहर, बेहरा, यस शुभम बेहरा, निधिन उत्तम, ब्रजेश कुमार, अंजलि बेटा जल्दी से बताओ। यस क्या यूज किया था उन्होंने? Restriction endonuclease is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहां से जो आया है नीट 2012 और 15 में आया। Plasmid vector deliver the piece of DNA into the host organism and link the antibiotic resistance gene with the plasmid vector because of possible of enzyme of DNA ligase act as a cutting the DNA molecule joint to it. Then यहाँ पर क्या रहा sir, ability to multiply copy the antibiotic resistance gene, E. coli is the antibiotic resistance gene को क्या करता है, क्लोनिंग में यूज होता है। नीट 2011 में पूछा गया। सर आज का क्लास प्लेलिस्ट में अप, अपडेट नहीं था इसलिए लेट हो गया, कोई बात नहीं बच्चा। चलिए नेक्स्ट देखिए भैया, नेक्स्ट यहां पर बताइए भैया फर्स्ट रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियस किस ईयर में खोजा गया? फर्स्ट रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियस किस ईयर में खोजा गया? ऋषिकेश, ऋषिकेश जल्दी से बताइए। अच्छा सर दीवान, अच्छा दीवान साहब है, अच्छा ओके दीवान भैया, दीवान सर, यस 1963 में निकाला गया। अच्छा, फर्स्ट रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस जो निकाला गया उसका नाम क्या है? फर्स्ट रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस जो हमने निकाला उसका 1963 में, उसका नाम क्या है? That is a Hindi second, बिल्कुल सही बात है, that is a Hindi second is the right answer. अच्छा बताइए भैया, आज की डेट में हम लोगों ने कितने रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस अभी तक डिस्कवर कर लिए हैं? कितने रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस हमने अभी तक डिस्कवर कर लिए हैं? टोटल रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस कितने डिस्कवर किए हैं बताओ भैया? लाल बाबू पाल, आ, उमेश दीवान, डॉक्टर दीवान, ब्रजेश कुमार, 900, बिल्कुल सही है सर। अच्छा 900 according to NCERT is right answer. आप कह रहे हैं सर आपका 900 में जो हमने जो निकाले हैं उनमें से वो कितने स्ट्रेन से निकले हैं? हाउ मेनी बैक्टीरियल स्ट्रेन्स के द्वारा इन 900 को निकाला गया? 230। उमेश भैया बिल्कुल सही बता रहे हैं, 230 स्ट्रेन्स के द्वारा। अच्छा बताइए, जैसे हमारा जो नेमिंग होता है रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेजेस का, उसमें जो फर्स्ट लेटर होता है वो किससे रिप्रेजेंट, वो किस चीज से लिया जाता है? फर्स्ट लेटर किस चीज से लिया जाता है? फर्स्ट लेटर किस चीज को रिप्रेजेंट करता है, जल्दी से बताइए। जीनस से लिया जाता है, बिल्कुल सही बात है। और सेकंड टू लेटर्स किससे लिए जाते हैं? सेकंड टू लेटर किससे लिए जाते हैं बताओ भैया? सेकंड टू लेटर्स किससे लिए जाते हैं, जल्दी से बोलिए। सेकंड टू लेटर्स किससे लिए जाते हैं? स्पीसीज से लिए जाते हैं। और देन होता है आपका क्या, देन उसके बाद होता है आपका कोड नेम, और देन होता है आपका रोमन अंक। तो यहाँ पर क्या, it is found that Hindi second always cut the DNA molecular particular point recognizing the specific sequence that is six base pair recognition sequence. ये लाइन यहाँ से पूछी गई है। देन यहाँ पर आप देख सकते हैं ये स्टिकी एंड्स, फिर रिस्ट्रिक्शन न्यूक्लियस है मोस्ट ऑफ द। अच्छा बताइए, most of the restriction endonuclease blunt end काटते हैं कि स्टिकी एंड काटते हैं? Most of the restriction endonuclease कैसे काटते हैं? ब्लंट एंड काटते हैं कि स्टिकी एंड काटते हैं? Most of the, most of the restriction endonuclease कैसे कट करते हैं बताइए? स्टिकी एंड और नहीं, निधि उत्तम जी ब्लंट एंड नहीं काटते हैं, मोस्ट ऑफ द काटते हैं स्टिकी एंड्स, और जो ब्लंट एंड है वो कुछ काटते हैं, ठीक है। ज्यादातर रिस्ट्रिक्शन न्यूक्लियस कैसे काटते हैं? स्टिकी एंड्स के थ्रू काटते हैं, ठीक है सर। और जहां से कट करते हैं उसे हम लोग कहते क्या है? उसे हम लोग कहते हैं पैलिंड्रोमिक न्यूक्लियोसाइड सीक्वेंस। क्या कहते हैं? पैलिंड्रोमिक न्यूक्लियोसाइड सीक्वेंस कहते हैं। क्लियर है सर? अच्छा भैया एक बात मुझे बता दीजिए, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस हाइड्रोजन बॉन्ड्स को तोड़ता है कि बैकबोन ऑफ न्यूक्लिक एसिड को काटता है? किसे तोड़ता है बताइए भैया? हाइड्रोजन बॉन्ड को तोड़ेगा कि भैया ये कट करता है बैकबोन को? जल्दी से बताइए, हाइड्रोजन बॉन्ड को कट करेगा कि भैया बैकबोन को कट करता है? जल्दी से बताइए। बैकबोन को कट करता है, बिल्कुल सही बात है। और बताइए कि डीएनए का बैकबोन बना किसका होता है? डीएनए का बैकबोन किस चीज का बना होता है, जल्दी से बताइए। डीएनए का बैकबोन किस चीज का बना होता है?
पेंटोज शुगर और फास्फोरस का। तो देखिए सर ये स्टिकी एंड की बात कर रहा है, स्टिकी एंड फॉरवर्ड और बैकवर्ड पढ़ने पर सेम डायरेक्शन में होते हैं। देन यहाँ पर याद रखिएगा सर, देखिए neet 2016 ने पूछा गया, sticky ends are facilitated to action of enzyme DNA ligase. Restriction endonuclease are used in the genetic engineering for the recombinant molecule of DNA which is composed of the DNA from the different source of the genome. When we cut by the same restriction endonuclease, DNA fragment have the same kind of sticky end. अच्छा एक बात बताइए, जिस रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से हमने फॉरेन डीएनए से कट किया है, क्या उसी रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से वेक्टर को कट करना जरूरी है या, या फिर इंपॉर्टेंट नहीं है, उसे हम दूसरे से भी कट कर सकते हैं? बताइए भैया, क्या हम सेम, क्या वेक्टर डीएनए और फॉरेन डीएनए को सेम रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से कट करेंगे तभी हमारा रिकॉम्बिनेंट बनेगा, या हम दूसरे भी यूज कर सकते हैं? बताइए भैया। तभी राजन साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं सर, हमेशा हम फॉरेन डीएनए और रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस जो है वो, अ, जो फॉरेन डीएनए एलियन पीसेस को हम कैसे यूज करेंगे, सेम रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से कट करेंगे। अच्छा बताइए, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में जो हम जेल यूज करते हैं वो हम सी वीड से निकालते हैं, वो सी वीड का कौन सा नेचुरल पॉलीमर है, सी वीड का कौन सा नेचुरल पॉलीमर है जिसे जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में यूज करते हैं? सी वीड का कौन सा नेचुरल कौन सा, सी वीड का कौन सा, हाँ गौरी, हाँ जरूरी है, बिल्कुल सही बात है। अगार, अगार नहीं, अगार अगार नहीं, एग्रोजेल क्या होता है, एग्रोजेल। बताइए एग्रोजेल जो है वो कौन सा इफेक्ट कॉज करता है, एग्रोजेल की वजह से कौन सा इफेक्ट आता है? बताइए भैया, एग्रोजेल की वजह से कौन सा इफेक्ट आता है जिसकी वजह से लार्जर मॉलिक्यूल पीछे और स्मॉलर मॉलिक्यूल आगे जाते हैं? बताइए भैया, एग्रोजेल की वजह से कौन सा इफेक्ट आता है, जल्दी से बताइए। एग्रोजेल की वजह से कौन सा इफेक्ट आता है? यस जल्दी से बोलिए। Sieving effect is the right answer. बताइए जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में हम कौन सी डाई यूज करते हैं, उस डाई का नाम बताइए जो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में यूज कर रहे हैं। डाई का नाम बताओ बच्चा पार्टी, डाई कौन सी है, वो कौन सी डाई है जो हम जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में यूज करते हैं? यस जल्दी से बोलो बच्चा पार्टी। यस भैया जल्दी बताओ भैया। Yes Diwan, doctor round gamer, allrounder gamer, Nidhi Uttam, Asmit Yadav, Brajesh, Anjali, Ravi Rajan. Yes ethidium bromide. अच्छा बताइए, इथिडियम ब्रोमाइड डालने के बाद हम उसके ऊपर अल्ट्रावायलेट रेज डालते हैं कि यूवी रेज डालते हैं? भैया बताइए, ये अल्ट्रावायलेट रेज डालेंगे कि यूवी रेज? स्टेनिंग प्रोसेस में किस लाइट का यूज करते हैं? स्टेनिंग प्रोसेस में किस लाइट का यूज कर रहे हैं? बताइए भैया, स्टेनिंग प्रोसेस में यूवी रेज का। अब बताइए हमारा जो डीएनए का फ्रेगमेंट है, हमारा जो डीएनए फ्रेगमेंट है उसका कलर कैसा हो जाता है?
कलर ऑफ डीएनए फ्रेगमेंट कैसा हो जाता है बताइए भैया। कलर ऑफ डीएनए फ्रेगमेंट कैसा आएगा जल्दी से बोलिए भैया। कलर ऑफ डीएनए फ्रेगमेंट कैसा आएगा? ऑरेंज आएगा, bright orange is Asmit, Asmit Yadav ji एकदम सही कह रहे हैं, bright orange is the right answer. चलिए अच्छा बताइए, उन ब्राइट ऑरेंज कलर के डीएनए फ्रेगमेंट्स को जेल इलेक्ट्रोफोर जेल से अलग निकालना, इस इवेंट को क्या करते हैं? स्पैचुला के थ्रू उन्हें निकाल करके अलग करना, प्रोसेस को क्या कहते हैं बताइए भैया। स्पैचुला के थ्रू उन्हें बाहर निकालना क्या कहता है? इल्यूशन कहलाता है, बिल्कुल सही बात है। फिर cutting of DNA by the restriction nuclease in the fragment of DNA and fragment can be separated by technique gel electrophoresis. NEET 2011, 13, 2020 में आ, पूछा गया सर। देन यहाँ पे 2017 में पूछा गया सर। क्या पूछा गया? सीविंग इफेक्ट की बात की गई है जो एग्रोज जेल की वजह से आती है। देन यहाँ पर कह रहा है कि डाई कौन सी यूज हो रही है? इथिडियम ब्रोमाइड यूज हो रही है। स्टेनिंग प्रोसेस में क्या यूज होता है? यूवी रेडिएशन। और उसके बाद उसका जो कलर आता है वो कैसा आता है? ब्राइट ऑरेंज कलर का आता है। कैसा आता है? ब्राइट ऑरेंज कलर का आता है सर, याद रखिएगा सर। और इस प्रोसेस में इसे निकालना क्या कहलाता है? इल्यूशन कहलाता है, बिल्कुल सही बात है। अच्छा बताइए, वेक्टर्स जो फर्स्ट नेचुरल वेक्टर हमने यूज किया वो प्लाज्मिड यूज किया कि बैक्टीरियोफेज यूज किया? फर्स्ट नेचुरल वेक्टर जो हमने यूज किया वो प्लाज्मिड यूज किया कि बैक्टीरियोफेज यूज किया? फर्स्ट नेचुरल वेक्टर हमने क्या यूज किया बताइए भैया। फर्स्ट नेचुरल वेक्टर हमने क्या यूज किया, प्लाज्मिड या बैक्टीरियोफेज? जल्दी से बताइए। दोनों नहीं यूज किए। सबसे पहले हमने यूज किया था प्लाज्मिड। फर्स्ट सबसे पहले स्टैनले कोहन्स और हर्बर्ट बोर ने सबसे पहले किसे यूज किया था? प्लाज्मिड को, ठीक है ना। हाँ, उसके बाद हमने बैक्टीरियोफेज को भी एज ए वेक्टर यूज किया, लेकिन सबसे पहले क्या यूज किया था? प्लाज्मिड यूज किया गया था। अच्छा बताइए, क्या हमारा जो नेचुरल वेक्टर्स है प्लाज्मिड्स और बैक्टीरियोफेज, इनका copy number, copy number cell to cell vary करेगा कि नहीं करेगा? बताइए, सेल टू सेल इनका कॉपी नंबर वेरी करेगा कि नहीं करेगा? जल्दी से बताइए। सेल टू सेल प्लाज्मिड का कॉपी नंबर वेरी करेगा कि नहीं करेगा? वेरी करेगा, बिल्कुल। विकास भैया, रवि राजन। अच्छा एक बात बताइए, हमने नेचुरल वेक्टर की बजाय आर्टिफिशियल वेक्टर बनाने की जरूरत क्यों महसूस करी? हमने नेचुरल वेक्टर की बजाय आर्टिफिशियल वेक्टर बनाने की जरूरत क्यों महसूस करी? बताइए भैया। आर्टिफिशियल वेक्टर बनाने की हमने जरूरत महसूस क्यों करी? बताइए भैया, ऐसी कौन सी वजह थी? अखिलेश, हर्षित गुप्ता, हाँ यस, अमित, ब्रजेश कुमार, ब्रजेश कुमार जी यस, जल्दी से बताइए। Umesh, Umesh allround gamer, yes, high copy number नहीं, ताकि हम आसानी से, हाई कॉपी नंबर भी हो सकता है और साथ ही साथ हम ताकि रिकॉम्बिनेंट और नॉन रिकॉम्बिनेंट एंड ट्रांसफॉर्मेंट और नॉन ट्रांसफॉर्मेंट दोनों को क्या कर सकें, आसानी से रिकॉग्नाइज कर सके। अच्छा बताइए, किसी भी आर्टिफिशियल वेक्टर में मेन कितने कंपोनेंट है? यस बताइए, किसी भी आर्टिफिशियल वेक्टर में, किसी भी आर्टिफिशियल वेक्टर में मेन, किसी भी आर्टिफिशियल वेक्टर में मेन कितने कंपोनेंट है? किसी भी आर्टिफिशियल वेक्टर में मेन कंपोनेंट कितने हैं बताइए भैया, मेन कंपोनेंट कितने हैं? किसी भी आर्टिफिशियल वेक्टर में मेन कंपोनेंट कितने हैं बताइए, मेन कंपोनेंट कितने, जल्दी से बोलो भैया। किसी भी आर्टिफिशियल वेक्टर में कितने मेन कंपोनेंट है? तीन, बिल्कुल आठ नहीं। ब्रजेश कुमार जी गलत है भैया आपका आंसर। उमेश भैया एकदम सही कह रहे हैं, तीन मेजर चीजें होनी जरूरी है। एक है ओराई, दूसरा है सेलेक्टेबल मार्कर, और तीसरा आपका क्या होगा बताइए आप कमेंट बॉक्स में। हमने एक बताया, एक होता है आपका ओराई, एक होता है सेलेक्टेबल मार्कर, और तीसरा क्या हो सकता है बताइए, तीसरा नाम क्या है बताइए? सेल्फ रेप्लिकेशन नहीं, हाँ तीसरी चीज क्या होगी, तीसरी चीज क्या है बताइए जल्दी से, जल्दी से फास्ट बताइए भैया, जल्दी से। यस क्लोनिंग, क्लोनिंग नहीं, यस जल्दी से बताइए तीसरी चीज क्या है? यस आर साइट भैया, पहला हो गया पहला हो गया, पहला क्या था आपका? क्लोनिंग साइट, यस पहला हो गया क्लोनिंग साइट, और यस क्लोनिंग साइट, बताइए बताइए जल्दी से बताइए। Yes cloning site is the right answer, बिल्कुल सही बात है सर। तो एक हो गया ओराई, एक तो हो गया ओराई, एक तो हो गया ओराई, दूसरा क्या है? एक तो हो गया ओराई, दूसरा क्या है बेटा बताओ भैया? एक तो ओराई हो गया, दूसरा सेलेक्टेबल मार्कर, और तीसरा क्या है? Cloning site is the right answer. शायद ये अपने आप बंद हो गया, मैंने खोला। क्लियर है भैया, डन है। चलिए तो नेक्स्ट बताइए भैया कि फर्स्ट आर्टिफिशियल वेक्टर का नाम क्या है? हाँ फर्स्ट आर्टिफिशियल वेक्टर का नाम, good morning Shweta Kumari, good morning बेटा। आ, लाल बाबू पाल गुड मॉर्निंग। में कौन सा जीन यूज हुआ था बच्चा पार्टी? यस हाँ सर, थोड़ा सा लैगिंग हो रही है, I know that, ठीक है, फिर भी कोशिश करते हैं सर। फर्स्ट सेलेक्टेबल मार्कर रूप में यूज हुआ था एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन। क्या यूज हुआ था? एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन यूज हुआ था। देखिए सर neet 2020 में यहाँ से क्वेश्चन आया, the this is a sequence where the replication start, any piece of DNA link में the sequence can be made the replication within the host, that is the ori. Selectable marker कौन यूज हुआ? और ओराई की बजाय यहाँ पे सेलेक्टेबल मार्कर यूज हुआ था एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन, और ये जो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन है यहाँ पर सेलेक्टेबल मार्कर, ये आपके ट्रांसफॉर्मेंट और नॉन ट्रांसफॉर्मेंट, रिकॉम्बिनेंट और नॉन रिकॉम्बिनेंट के बीच सिलेक्शन करने में मदद करते हैं। एंड आप बताइए सर, हमारे पीबीआर 322 में क्लोनिंग साइट्स कितनी है? हमारे पीबीआर 322 में क्लोनिंग साइट कितनी, जल्दी से बताइए। लैगिंग खत्म हुई कि नहीं बताओ भैया, बताइए हमारे पीबीआर 322 में क्लोनिंग साइट्स कितनी है, जल्दी से बोलो भैया। पीबीआर 322 में लैगिंग साइट्स कितनी है बताओ, बताओ भैया, क्लोनिंग साइट्स कितनी है, जल्दी से बोलो। सर प्लीज ये टॉपिक सही से बता दीजिए। ठीक है, देखो भैया यहां पर समझिए, यहां पर चलिए हम आपको समझाने की, कितने लोगों को ये टॉपिक आराम से समझना है, कितने लोग जल्दी से बताइए। How many student want to know that PBR 322 in the detail, जल्दी से मैसेज करिए, अदरवाइज मैं क्वेश्चन पूछ के आगे बढ़ता हूं। जल्दी से बताइए, फास्ट फास्ट बताइए, कितने लोग चाहते हैं, कितने लोग चाहते हैं आप बताइए। यस, हाँ, okay okay okay, Brajesh Kumar ji, Shubham, Umesh, Ravi Rajan, ठीक है, सूरज त्यागी, ओके सर बता दो आराम से सर, ओके शुभम, उमेश, मतलब ठीक है, मतलब ये रिवीजन के तौर पर नहीं, आपको पूरा टॉपिक समझना है ये। Vikas Singh ji, yes, Brajesh, Suraj, Vikas, Umesh, allrounder gamer, yes, okay sir, Vikas Singh, तो ठीक है, सारे बच्चा लोगों को चाहिए तो कोई दिक्कत नहीं मुझे, लेकिन सर जुड़े रहिए, थोड़ा सा इसे आप शेयर करिए। चलिए देखिए बेटा, क्या है ना कि हमारा, हमारा जो नेचुरल वेक्टर है, नेचुरल वेक्टर में सेलेक्टेबल, रिकॉम्बिनेंट और नॉन रिकॉम्बिनेंट, और कह रहा है सर कि ट्रांसफॉर्मेंट और नॉन ट्रांसफॉर्मेंट, हाँ प्लीज सर, हाँ बिल्कुल ठीक है, हाँ बिल्कुल सर, हम आराम से बता देते हैं सूरज त्यागी जी, बस मेरी बात समझिए। हम यहाँ पर ये कह रहे हैं सर कि वेक्टर की जरूरत क्यों पड़ रही है कि हमें, हमें क्या करना है सर, हमें अपने जीन ऑफ इंटरेस्ट को क्या देनी है, जीन ऑफ इंटरेस्ट को हमें देनी है ओराई, ठीक है। तो हमारा कोई जो सबसे पहला, पहली बात तो ये समझो कि हम कोई नई चीज बनाते नहीं है, हम क्या करते हैं, हम कोई नेचुरल चीज में मॉडिफिकेशन कर देते हैं, ठीक है ना सर। तो बोलिवर और रोडिजर साहब ने क्या किया, बोलिवर और रोडिजर साहब जो दो साइंटिस्ट हैं, इन्होंने एक नेचुरल प्लाज्मिड लिया, इन्होंने एक नेचुरल प्लाज्मिड लिया और इस नेचुरल प्लाज्मिड में अपना खुद का ओराई था, ठीक है सर, ये अपना खुद का ओराई था सर, नेचुरल प्लाज्मिड इन्होंने लिया, ध्यान से सुनेगा। बोलिवर और रोडिजर साहब ने क्या लिया सर, और एक नेचुरल प्लाज्मिड लिया। अब इस नेचुरल प्लाज्मिड के लिए इन्होंने किसी दूसरे प्लाज्मिड का ओराई निकाला, क्या निकाला, ओराई। दूसरे प्लाज्मिड का ओराई कैसे निकालें किसी बैक्टीरिया से, बेहतर ओराई निकाला जिसका कॉपी नंबर क्या हो, अच्छा हो, जिसका कॉपी नंबर अच्छा हो सर, हाँ बिल्कुल सर।
ऐसा होना। अब उसको निकालने की टेक्निक क्या है? उसको निकालने की टेक्निक है isolation of DNA, fragmentation of DNA and separation of gene of segment. और दे इन्होंने इस नेचुरल प्लाज्मिड का, जो नेचुरल प्लाज्मिड था, इसमें आकर के इन्होंने वो ओराई लगा दिया। तो इसका खुद का जो ओराई था वो उन्होंने हटा दिया और इसकी जगह क्या लगा दिया, एक नया ओराई लगा दिया जिसका कॉपी नंबर क्या है, बेहतर था। ठीक है, इसका इन्होंने ओराई चेंज कर दिया। ठीक है सर, अब इसके बाद इन्होंने क्या किया, एक बैक्टीरिया पकड़ा, एक बैक्टीरिया ला इन्होंने उस बैक्टीरिया के से क्या लिया, उन्होंने टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन लिया। तो टेट्रा, किसी बैक्टीरिया से टेट्रासाइक्लिन जीन निकालने के लिए फिर से वही सारे मेथड्स, आइसोलेशन ऑफ डीएनए, फिर आपका फ्रेगमेंटेशन ऑफ डीएनए, फिर separation of gene of interest, और देन उसके बाद आकर के उन्होंने क्या किया, इसके बाद इन्होंने आकर के यहाँ पर इसमें लगा दिया एक साइड पर टेट्रासाइक्लिन, और उसी प्रकार से फिर इन्होंने क्या निकाला, एम्पीसिलिन लगा दिया। तो यहाँ पर देखिए सर, यहाँ पर इन्होंने क्या लगाया, ये इन्होंने एक वेक्टर बनाकर तैयार किया। अब यहाँ पर इसके जो नेचुरल जीन्स थे वो तो यहाँ से कट के हट गए, तो यहाँ पर इन्होंने क्या लगाया, आरओपी लगाया। आरओपी क्या होता है, आरओपी होता है प्रोटीन ऑफ रेप्लिकेशन। ये वो जीन है जो प्रोटीन ऑफ रेप्लिकेशन बनाते हैं। क्लियर है सर। अब यहाँ पर देखो क्या कह रहा है, यहाँ पर इन्होंने जैसे लगाया एम्पीसिलिन लगाया, तो एम्पीसिलिन पे कितने यहाँ पर आपके रिस्ट्रिक्शन साइट्स हैं, दो हैं, PBU first, PST first. Tetracycline पे कौन है, एसएलए फर्स्ट और बैम एच वन। क्लियर है सर। तो ये आपके ऐसे यहाँ पर, यहाँ पर भी कोई आपका जीन होगा। अब यहाँ पर eco R one, C L A first और हिंदी थर्ड के नीचे कौन सा, अ, सेलेक्टेबल मार्कर है ये हमें नहीं पता, यहाँ एनसीईआरटी में बताया ही नहीं है। दो सेलेक्टेबल मार्कर यहाँ पर इन्होंने बताए हैं। अब देखो फा-, फाइनली हमारे पास जो है, फाइनली हमारे पास क्या बनके तैयार हो गया, एक आर्टिफिशियल वेक्टर बनके तैयार हो गया। आर्टिफिशियल वेक्टर के पास ओराई है सर अपना, इसके साथ साथ आठ क्लोनिंग साइट्स हैं। कितनी क्लोनिंग साइट्स हैं, आठ। PST first, PBU first, eco R one, C L A first, HindIII third, है ना, बैम एच वन, सेल फर्स्ट। ठीक है, ये हमारे पास बनके तैयार हुआ। अब ये जो हमारे पास रिस्ट्रिक्शन साइट्स है, अब हम क्या चाहते हैं, हम अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट इसमें जोड़ना चाहते हैं। हम अपना क्या जोड़ना चाहते हैं, वंदना मिश्रा जी गुड मॉर्निंग, रमा, रा, राम केवल good morning, Arun Kumar good morning. हम कह रहे हैं सर इसमें हम क्या जोड़ना चाहते हैं, जीन ऑफ इंटरेस्ट इसमें जोड़ना चाहते हैं। क्या जोड़ना चाहते हैं, जीन ऑफ इंटरेस्ट। तो अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पर हम जब जोड़ना चाहेंगे तो इसमें यहाँ पर जैसे कि दो साइड, जैसे हमने मान लिया कि हमने इंसुलिन का जीन निकाला, किसका जीन निकाला, इंसुलिन का। हमने इंसुलिन का जीन निकाला और इंसुलिन का जीन ला करके हमने कहाँ लगा दिया, वो हमने लगा दिया आकर के बैम एच वन साइड पर। तो जब बैम एच वन साइड पर हमने इसको लगा दिया, तो बैम एच वन साइड पर जब इसे लगाया तो अब ये क्या हो गया, गुड मॉर्निंग रत-, रतन कुमार, आ, अंकुर उपाध्याय जी, हाँ यहाँ पर कह रहा है सर कि जब हमने बैम एच वन साइड पे अपना लगा दिया, अब जैसे मान लिया कि हमने क्या लिया, अभी देखिएगा sir, wait a minute, just wait a minute, जैसे हम ये कह रहे हैं आपसे हम आपसे ये कह रहे हैं, एक मिनट सर ध्यान दीजिएगा, हम आपसे कह रहे हैं कि हमने क्या किया, हमने यहाँ पर रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाने, हमने पीबीआर थ्री ट्वेंटी टू ले लिए और इन पीबीआर थ्री ट्वेंटी टू में हमने क्या डाला, जीन ऑफ इंटरेस्ट। तो कुछ यहाँ पर पीबीआर थ्री ट्वेंटी टू है जिसमें क्या लग गया, हमारा इंसुलिन जीन लग गया। तो इंसुलिन जीन कहाँ पर लगा, बैम एच वन साइड पर, और बैम एच वन साइड पर क्या है सर, टेट्रासाइक्लिन है, और टेट्रासाइक्लिन वाली साइड ये हो गई सर। तो कुछ इसमें पीबीआर थ्री ट्वेंटी टू है जिसमें टेट्रासाइक्लिन के रेजिस्टेंस अब खो दिए, क्योंकि उसमें क्या हो गया है, इंसर्शनल इनएक्टिवेशन हो गया। क्या हो गया, इंसर्शनल इनएक्टिवेशन। तो अब यहां पर, यहां पर कुछ, यहां पर कुछ, यहां पर कुछ पीबी आर थ्री ट्वेंटी टू ऐसे हैं जिनमें टेट्रासाइक्लिन के लिए रेजिस्टेंस नहीं है, लेकिन इनके पास टेट्रासाइक्लिन के लिए तो रेजिस्टेंस नहीं है, लेकिन इनके पास अभी भी क्या है सर, इनके पास एम्पीसिलिन के रेजिस्टेंस अभी भी है। तो ये वाला जो हो गया, इन्हें हम लोग कहते हैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए। इन्हें हम लोग क्या कहते हैं, रिकॉम्बिनेंट डीएनए। और इनमें से कुछ ऐसे हैं, कुछ ऐसे हैं जिनके पास टेट्रासाइक्लिन के लिए भी रेजिस्टेंस है, और कुछ ऐसे हैं जिनके पास एम्पीसिलिन के लिए भी रेजिस्टेंस है। यानी कि यहाँ पर पीबीआर थ्री ट्वेंटी टू हमारे पास कुछ ऐसे हैं जो रिकॉम्बिनेंट बन चुके हैं और कुछ ऐसे हैं जो रिकॉम्बिनेंट नहीं बन पाए। तो अब कौन सा रिकॉम्बिनेंट है और कौन सा रिकॉम्बिनेंट नहीं है, ये पता करना है हमको। तो इसके लिए हमें इनको ट्रांसफर करना पड़ेगा बैक्टीरिया में। तो बैक्टीरिया में ट्रांसफर करने के लिए हमने क्या किया, हमने ले लिया ई कोलाई। हमने क्या ले लिया, ई कोलाई ले लिया। अब मान लिया कि जैसे यहाँ पर टोटल पीबीआर थ्री ट्वेंटी टू हमारे पास टू थाउजेंड है और हमने बैक्टीरिया ले लिया फोर थाउजेंड, ठीक है सर। अब हमने इन बैक्टीरिया, इन रिकॉम्बिनेंट डीएनए को क्या किया, इन बैक्टीरिया में ट्रांसफर कर दिया, और इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं ट्रांसफॉर्मेशन। प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, प्रोसेस इज कॉल्ड ट्रांसफॉर्मेशन। अब ये ट्रांसफॉर्मेशन की प्रोसेस के थ्रू अगर हम ध्यान दें तो प्रोसेस ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन के थ्रू हमारे जो है ये पीबीआर थ्री ट्वेंटी टू कुछ में चले गए। अब कुछ ऐसे बैक्टीरिया हैं जिनमें वो वाला पीबीआर थ्री ट्वेंटी टू गया जिसके पास इंसुलिन वाला जीन लगा है, और कुछ ऐसे गए जिनके पास कौन सा है सर, यानी कि कुछ ऐसे जिनके पास रिकॉम्बिनेंट वाला गया। मान लिया इनके पास क्या गया है, रिकॉम्बिनेंट वाला, और इनके पास कौन सा गया है, इनके पास गया है नॉन रिकॉम्बिनेंट वाला। और ये कौन इनके, तो इन दोनों में क्या हुआ, ये दोनों कैसे हैं, इन दोनों में ट्रांसफॉर्मेशन हुआ, तो इन्हें हम लोग कहेंगे ट्रांसफॉर्मेंट। क्या कहेंगे, ट्रांसफॉर्मेंट। और ये कौन से हैं, ये है हमारे यहां पर, इन्हें हम लोग कहेंगे नॉन ट्रांसफॉर्मेंट। तो हमें बेसिकली चुनना क्या था, हमें चुनना था रिकॉम्बिनेंट और नॉन रिकॉम्बिनेंट। हमें क्या चुनना था सर, हाँ सर ये जो क्लोनिंग साइट्स होती हैं इन्हीं को रिकॉग्निशन साइट्स कहते हैं। जो क्लोनिंग साइट्स होती हैं उन्हीं को हम रिकॉग्निशन साइट्स कहते हैं, ठीक है ना सर। यानी कि वो जगह जहां पर हम अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट लगा सकते हैं, ठीक है सर, जहां पर अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट लगा सकते हैं सूरज त्यागी जी, वही होता है सर, ठीक है ना सर। क्लोनिंग साइट जो हो रहा है वही रिकॉग्निशन साइट्स है। अब कह रहा है सर हमारे पास, अब हमें, अब हमें क्या करना है, अब हमें पहले चुनना है ट्रांसफॉर्मेंट और नॉन ट्रांसफॉर्मेंट चुनना है, और फिर हम पढ़ेंगे क्या, रिकॉम्बिनेंट और नॉन रिकॉम्बिनेंट को सेलेक्ट करेंगे। तो अब इसके लिए हमने क्या किया सर, अब देखो ई कोलाई हमने यहाँ पर बैक्टीरिया लिया, ई कोलाई बैक्टीरिया किसी भी एंटीबायोटिक के लिए रेजिस्टेंस नहीं रखता है सर। तो हमने इसको क्या किया सर, हमने इसको एक यहाँ पर पेट्री डिश में ग्रो करा लिया। तो यहाँ पर हमारे पास तीन कॉलोनी मिल गई, ए कॉलोनी, बी कॉलोनी और सी कॉलोनी। अब हमने इनकी क्या बना ली, रेप्लिका बना ली। इनकी हमने क्या बना ली, रेप्लिका बना ली। एक में हमने ए कॉलोनी ले ली, बी कॉलोनी ले ली और एक में सी कॉलोनी ले ली, ठीक है सर। अब देखो भैया, जो नॉर्मल ई कोलाई होंगे उनके पास एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस किसी के लिए नहीं होगी, लेकिन जो नॉ-, जो नॉन रिकॉम्बिनेंट और रिकॉम्बिनेंट दोनों के पास एम्पीसिलिन के रेजिस्टेंस होगी। तो यहां पर पहले हम क्या डालेंगे, इन तीनों के ऊपर यहां पर डालेंगे एम्पीसिलिन। क्या डालेंगे, इन तीनों कॉलोनीज के ऊपर डालेंगे हम लोग एम्पीसिलिन, इनके हम लोग डालेंगे एम्पीसिलिन। अब मान लिया एम्पीसिलिन डालने पर हमारी बी कॉलोनी मर गई। कौन सी मर गई, बी कॉलोनी। इसका मतलब है जो बी कॉलोनी वाले बैक्टीरिया हैं हमारे, वो कैसे हैं, ये हमारे नॉन ट्रांसफॉर्मेंट। तो हमारा सिलेक्शन हो गया यहाँ पर नॉन ट्रांसफॉर्मेंट का, ठीक है सर। अब हम कह रहे हैं सर, अब हम कह रहे हैं कि अब हम क्या चुनना है हमको, रिकॉम्बिनेंट और नॉन रिकॉम्बिनेंट। तो जो रिकॉम्बिनेंट है उनमें टेट्रासाइक्लिन की जगह क्या इंसर्ट हो चुका है, इंसुलिन जीन मान लिया हमारा, यानी जीन ऑफ इंटरेस्ट। तो वो किस चीज के रेजिस्टेंस छोड़ चुके हैं, इंसुलिन के लिए। अब हम क्या करेंगे, जो बचे हैं बैक्टीरिया उनके ऊपर क्या डालेंगे, उनके ऊपर डालेंगे टेट्रासाइक्लिन। उनके ऊपर क्या डालेंगे, टेट्रासाइक्लिन। अब इनके ऊपर हमने टेट्रासाइक्लिन डाला और टेट्रासाइक्लिन डालने पर मान लो सी कॉलोनी मर गई। कौन सी कॉलोनी मर गई, सी कॉलोनी, और ए जिंदा रही। इसका मतलब ए कॉलोनी के जो बैक्टीरिया हैं वो क्या है, वो है हमारे नॉन रिकॉम्बिनेंट, और सी वाले कौन है, रिकॉम्बिनेंट है। तो अब आप तो सी कॉलोनी वाले जो बैक्टीरिया हैं उन्हें मेन कॉलोनी से अलग कर लीजिए और हमें क्या मिल जाएंगे, रिकॉम्बिनेंट मिल जाएंगे। बोलो बात समझ में आई कि नहीं। तो यहां पर जो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन है रॉयल पंडित, वो किस चीज में यूज हो रहा है, ये यूज हो रहा है रिकॉम्बिनेंट और नॉन रिकॉम्बिनेंट पता करने में, और ट्रांसफॉर्मेंट और नॉन ट्रांसफॉर्मेंट पता करने में मदद कर रहा है। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई। तो there are the, they are the gene, antibiotic resistance gene जो है, ये एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन जो यहाँ पर है वो किस में यूज हो रहे हैं, वो यूज हो रहे हैं to select the transformant and non transformant and recombinant and non recombinant. बताओ भैया इतनी बात समझ में आई कि नहीं आई?
आई कि नहीं आई भैया? क्या मैं आपको इसका छोटे, हाँ बहुत बहुत थैंक यू, सूरज त्यागी जी बोल रहे हैं। चलिए सर आपका ही बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए, लेकिन अगर आपको, अगर आपको ये बात समझ में आ गई है तो अब मैं एक बात और पूछना चाहूंगा आपसे, एक बात और मैं आपसे पूछना चाहूंगा। देखिए सर जी, आप एक बात बताइए, आप हमें, आप एक बात हमें ये बताइए कि, कि अगर हम ऐसा कर दें, ये मिटाना एक साथ तो कैसे हटेगा, अगर, आ, अगर हम ये कहें, अगर हम ये कहें आपसे, अगर हम थोड़ा सा केस चेंज कर देते हैं, एक हम केस चेंज कर देते हैं, क्योंकि हमने कोशिश तो की आपको कम समय में बताने की, है ना, कम समय में हमें बताने की कोशिश तो करी, लेकिन अब एक हम अप्लाइड क्वेश्चन आपसे पूछ लेते हैं सर। यहां पर हम आपसे एक, एक अप्लाइड क्वेश्चन पूछ लेते हैं। अप्लाइड क्वेश्चन हम आपसे ये पूछ लेते हैं कि अगर जैसे कि एनसीईआरटी में दिया है, हम जीन ऑफ इंटरेस्ट अपना कहाँ जोड़ रहे हैं, जीन ऑफ इंटरेस्ट हमारा हम बैम एच वन पे जोड़ रहे हैं। प्लीज मेरी बात सुनिएगा सर, जब हम जीन ऑफ इंटरेस्ट अपना बैम एच वन पे जोड़ रहे हैं तो हमने क्या किया, हमने, हमने ट्रांसफॉर्मेंट एंड नॉन ट्रांसफॉर्मेंट पता करने के लिए यूज किया एम्फीसिलिन को, और रिकॉम्बिनेंट एंड नॉन रिकॉम्बिनेंट पता करने के लिए यूज किया हमने किसको, टेट्रासाइक्लिन को। अब हम कह रहे हैं हम केस चेंज करते हैं, हम अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट, हम अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट पीएसटी पे लगा देते हैं, हमारा रिकॉग्निशन साइट पीएसटी हो जाता है, ठीक है। अब बताइए, अब आप बताइए, अगर हम कह रहे हैं ये केस तो ये हमने आपको एक्सप्लेन किया, अब हम कह रहे हैं इसकी बजाय हमने कहां लगाया, पीएसटी पे लगाया, तो बताओ, तो बताओ हम ट्रांसफॉर्मेंट एंड नॉन ट्रांसफॉर्मेंट पता करने के लिए कौन सा एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन यूज करेंगे, कौन सा यूज करेंगे बताइए। हाँ, कनिका, सत्यम यादव, सूरज त्यागी, निधि, बताइए, बताइए भैया। यस, डार्क कलर ले लेते हैं, बताइए। यस, बिल्कुल सही बात है। अब सेम चीज अपोजिट हो जाएगी, इसके लिए हम क्या यूज करेंगे, एम्फीसिलिन, और हमारा recombinant and recombinant and non recombinant पता करने के लिए हम क्या यूज करेंगे, टेट्रासाइक्लिन यूज करेंगे। बोलो आया कि नहीं आया सर? चलिए सर अगला क्वेश्चन भैया बताइए, पीयूसी वेक्टर, पीयूसी वेक्टर में सेलेक्टेबल मार्कर कौन कौन से हैं? पीयूसी वेक्टर में सेलेक्टेबल मार्कर बताइए भैया। PUC vector plasmid of California of plasmid of plasmid university of California का जो सेलेक्टेबल मार्कर है वो क्या है सर? जितेंद्र राठौर साहब बताइए भैया।
जल्दी से बताइए, जो सेकंड पीयूसी वेक्टर बताया गया उसमें बताइए क्या है सर? सेलेक्टेबल मार्कर। तो वहां पर सेलेक्टेबल मार्कर कौन है? एम्फीसिलिन है, और कौन है? बीटा गैलेक्टोसाइडेज जीन है। Ampicillin and beta galactosidase gene. ये क्या है सर? ये हमारा पीयूसी वेक्टर बताया गया है, यहां पर पीयूसी वेक्टर बताया गया है। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही बात है। चलिए नेक्स्ट देखिए भैया, नेक्स्ट यहां पर बताया गया है, अच्छा बताइए पीयूसी वेक्टर में जो रिकॉम्बिनेंट है, रिकॉम्बिनेंट कॉलोनी कलर देगी या नॉन रिकॉम्बिनेंट कॉलोनी कलर देगी? कलर कौन सी कॉलोनी देगी बताइए, कौन सी कॉलोनी कलर देगी? रिकॉम्बिनेंट कॉलोनी कलर देगी कि नॉन रिकॉम्बिनेंट कॉलोनी कलर देगी? कलर कौन सी कॉलोनी देगी? सुमन कुमारी बताइए। नॉन रिकॉम्बिनेंट कॉलोनी कलर देगी, बिल्कुल सही बात है। रिकॉम्बिनेंट कॉलोनी कलर नहीं देगी। अच्छा देखिए एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियंस के थ्रू हमने टीआई प्लाज्मिड बनाया, बताइए टीआई प्लाज्मिड डाइकॉट में ट्यूमर कॉज करता है कि मोनोकॉट में ट्यूमर कॉज करता है? ट्यूमर कहां पे कॉज करता है? डाइकॉट में ट्यूमर कॉज करेगा कि मोनोकॉट में? बताइए भैया, डाइकॉट में कि मोनोकॉट में? डाइकॉट में सुमन कुमारी जी बिल्कुल सही कह रही हैं, प्रस्थान ब्रजेश कुमार जी, आ, रवि राजन भैया, रतन कुमार, गुड्डू यादव, यस बहुत बहुत धन्यवाद, रॉयल पंडित, जितेंद्र, अंजलि, गौरव सिंह, यस, आ, सूरज त्यागी साहब, हाँ, राम केवल, okay sir, Ram Kewal very good बच्चा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा आपसे कि बताइए कि हमने, हमने बैक्टीरियो, आ, हमने रिट्रोवायरस को, रिट्रोवायरस को एज ए वेक्टर यूज किया, तो रिट्रोवायरस जो होते हैं वो हम एनिमल्स में उन्हें एज ए वेक्टर यूज कर रहे हैं कि प्लांट में यूज कर रहे हैं? बताइए भैया, रिट्रोवायरस को हम एज ए वेक्टर कहां पर यूज कर रहे हैं, किस में, किस होस्ट में? एनिमल होस्ट में यूज कर रहे हैं, बिल्कुल सही बात है। अब देखिए यहाँ पर NEET 2014, 15, 2020 में क्वेश्चन आया, Agrobacterium tumefaciens pathogen of the several dicot plant unable to deliver the piece of DNA known as a TRT DNA and transform the normal plant cell into the tumor cell and direct this tumor cell produce the chemical required for the pathogen. Then क्या Agrobacterium tumefaciens not being the modified into the cloning vector 2011 और 20 में पूछा गया। अच्छा बताइए भैया कि हमें, हमें ट्रांसफॉर्मेशन करने के लिए अपने होस्ट को कॉम्पिटेंट बनाना पड़ता है, और बैक्टीरियल सेल को कॉम्पिटेंट बनाने के लिए हमने बताओ डाइवेलेंट कैटायन से यूज करने के बाद, हमने सेल वॉल को तोड़ने के बाद पहले हमने गर्म पानी में डाला कि पहले ठंडे पानी में डाला? पहले हम किस में डालते हैं? हीट शॉक ट्रीटमेंट में हम बैक्टीरिया को पहले गर्म कंडीशन देते हैं, हाई टेम्परेचर देते हैं कि पहले लो टेम्परेचर देते हैं? पहले हम क्या देते हैं? पहले हम हाई टेम्परेचर देते हैं कि लो टेम्परेचर देते हैं? जल्दी से बताइए, पहले हम क्या करते हैं? पहले हाई टेम्परेचर देंगे कि लो टेम्परेचर? बताओ भैया। पहले, बिल्कुल सही बात है, पहले हम हाई टेम्परेचर देंगे, फिर उसके बाद लो टेम्परेचर देंगे और फिर क्या देंगे? फिर हाई टेम्परेचर देंगे।
अच्छा बताइए ट्रांसफॉर्मेशन के प्रोसीजर आपने कितने टाइप के पढ़े? ट्रांसफॉर्मेशन के प्रोसीजर आपने कितने टाइप के पढ़े हैं, जल्दी से बताइए। How many type of transforming principles, how many type of transforming, um, transformation के मेथड्स आपने कितने टाइप के पढ़े? चार टाइप के पढ़े भैया, तीन टाइप के नहीं पढ़े, चार टाइप के, फोर टाइप्स के पढ़िए रवि राज, रवि राजन साहब, फोर टाइप के। एक तो आपने पढ़ा हीट शॉक ट्रीटमेंट, एक आपने पढ़ा बायोलिस्टिक गन और जीन गन, तीसरा पढ़ा आपने माइक्रो इंजेक्शन, और चौथा पढ़ा आपने डिसआर्म पैथोजन। याद करो भैया, ठीक है भैया, कितने तरीके पढ़े आपने? चार तरीके। कितने तरीके हैं? चार। देखिए पहला है हीट शॉक ट्रीटमेंट जो बैक्टीरिया में यूज हो रहा है, neet 2013 में पू-, 20 में पूछा गया, 12 में पूछा गया। माइक्रो इंजेक्शंस की बात की गई है, बायोलिस्टिक गन और जीन गन की बात की गई है, और चौथा तुम्हारा कौन है? डिसआर्म पैथोजन। ठीक है सर, किसी पैथोजन को डिसआर्म करके भी हम उसे एज ए वेक्टर के रूप में यूज कर सकते हैं। ठीक है सर, चलिए बताइए बायोलिस्टिक गन और जीन गन में हम अपने रिकॉम्बिनेंट डीएनए को किस मेटल से, मेटल आयन से कोड करते हैं? बताइए किसके द्वारा हम उसे, किस मेटल आयन के द्वारा उसे हम कोड करते हैं? जल्दी से बोलो भैया। टंगस्टन और गोल्ड के थ्रू कोड करते हैं, बिल्कुल सही बात है। नेक्स्ट देखिए यहां पर बता रहा है कि हम क्या करेंगे, किस, आप देखिए हमारी बायोटेक्नोलॉजी के जो मेन कोर हमारे स्टेप्स हैं, वो जो मेन कोर स्टेप्स है उनकी अगर हम बात करें तो उसमें पहला स्टेप क्या है? पहला स्टेप है isolation of DNA, isolation of DNA, दूसरा fragmentation of DNA by destruction in nucleus, then isolation of DNA, double DNA by fragment, and then क्या ligation of DNA vector fragment into the vector and transferring the recombinant DNA into the host and culturing the host cell in the medium large scale extraction of desirable product. अब यहां पर कह रहा है कि जब आइसोलेशन ऑफ डीएनए कर रहे हैं, बैक्टीरियल सेल में क्या यूज हो रहा है? लाइसोजाइम, प्लांट सेल में क्या यूज हो रहा है? सेलुलोज, फंगस सेल के लिए क्या यूज हो रहा है? काइटिनेज। अब बताइए भैया, हम जब उसे डाइजेस्ट कर लेते हैं तो डीएनए को निकालने के लिए हम चिल्ड मेथनॉल डालते हैं कि चिल्ड एथेनॉल डालते हैं? बताइए। यस, चिल्ड एथेनॉल डालेंगे कि चिल्ड मेथनॉल? हाँ, जीकेश मीणा, जीकेश मीणा, जीकेश मीणा, सूरज त्यागी, सुमन कुमारी, चिल्ड एथेनॉल डालते हैं बेटा। क्या डालते हैं? चिल्ड एथेनॉल यूज होता है, बिल्कुल सही बात है। नेक्स्ट यहां पर कह रहा है देखिए सर, हाँ, देन कह रहा है यहां पर हमारा जो पीसीआर है, polymer chain reaction, polymer chain reaction में तीन स्टेप होते हैं, बार बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, डीनेचुरेशन, एनालाइंग और एक्सटेंशन। आप बताइए इन तीन स्टेप्स में से प्राइमर कहां पर यूज होता है? इन तीन स्टेप में से प्राइमर कहां पर यूज होता है? डीनेचुरेशन, एनालाइंग और एक्सटेंशन में से प्राइमर का यूज कहां पर होता है? बताइए प्राइमर का यूज कहां पर होगा, जल्दी से बताइए। एनालाइंग में होता है, बिल्कुल सही बात। अच्छा एक बात बता दिए, यहां पर जो टैग पॉलीमरेज यूज हो रहा है वो टैग पॉलीमरेज हम कहां से लेते हैं? टैग पॉलीमरेज हम कहां से लेते हैं बताइए भैया। टैग पॉलीमरेज हम कहां से लेते हैं? फास्ट बोलो भैया। वो टैग पॉलीमरेज हम कहां से लेते हैं? यस, जल्दी से बोलो भैया। टैग पॉलीमरेज हम कहां से लेंगे? जल्दी से बोलो भैया।
टैग पॉलीमरेज, कम ऑन जल्दी से बताओ, टैग पॉलीमरेज कहां से लेंगे? टैग पॉलीमरेज, टैग पॉलीमरेज हम कहां से लेंगे? बोलो बच्चा party. Tag polymerase Thermus aquaticus से लेंगे, बिल्कुल सही बात है sir. That is the Thermus aquaticus is right answer. NEET 2016, 20, 21 में पूछा गया। Segment of DNA can amplify to the approximately billions time 1 billion copy are made and such repeated ampicillin achieved by using the thermo, thermostable DNA polymerase and isolated from the bacterium Thermus aquaticus. Then इसके बाद यहाँ पर देखिए हमारे पास क्या रहा है सर, बायोरिएक्टर्स की बात करें तो बायोरिएक्टर्स मैक्सिमम हमारी जो साइज कह रहा है वो कह रहा है हजार, 100 से 1000 लीटर तक हो सकता है। देन यहाँ पर देखिए पूछा गया सर दोनों टाइप के दिखाए गए, स्टायर टैंक की बात की गई है सर, कह रहा है कि ये जो हमारे जो बायोरिएक्टर्स होते हैं इनकी खासियत क्या होती है। बायोरिएक्टर्स की खासियत ये होती है बच्चा पार्टी की हमारा जो बायोरिएक्टर होता है इसमें एजिटेटिंग सिस्टम होता है, इसमें ऑक्सीजन डिलीवरी सिस्टम होता है, इसमें फोम कंट्रोल सिस्टम होता है, टेम्परेचर कंट्रोल सिस्टम होता है, पीएच कंट्रोल सिस्टम होता है, सैंपल पोर्टिंग सिस्टम होता है सर। देन यहाँ पर क्या रहा है सर, डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग जो होती है हमारी, इसमें कौन कौन से स्टेप है, इसमें कह रहा है इसमें सेपरेशन किया जाता है, इसमें प्यूरिफिकेशन किया जाता है और इसमें कह रहा है सर डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग में प्रिजर्वेशन भी हम करते हैं सर। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई सर? क्लियर है सर यहाँ तक? तो ये क्वेश्चन हो गया यहाँ पर हमारा, ये हो गया हमारा प्रिंसिपल्स ऑफ बायोटेक्नोलॉजी का। अब हम लोग देखिए सर क्या सारे बच्चा पार्टी इस चैप्टर का क्विक रिवीजन के लिए स्टार्ट के लिए आप लोग तैयार है कि नहीं? क्विक रिकैप के लिए क्या हम इसके क्विक रिकैप पे जाएं? क्या आप हमें कुछ, कुछ मिनट्स का टाइम देंगे ताकि हम आपके इन सारे पॉइंट्स को बोल सकें? ठीक है सर, तो कुछ मिनट के लिए थोड़ा सा शांत हो जाइए और हम लोग कुछ इनके इंपॉर्टेंट पॉइंट लगातार सुन लेते हैं सर। ठीक है sir, yes sir, okay sir. चलिए, तो ये कह रहा है कि ये चैप्टर पेज नंबर 193 टू 205 पेज नंबर तक पाया जाता है हमारा ये पेज। और देन कह रहा है सर यहाँ से पहला पॉइंट देखिए सर, कह रहा है लिविंग ऑर्गेनिज्म और एंजाइम का यूज करके अगर हम ह्यूमन वेलफेयर के लिए कोई चीज बना रहे हैं तो उसे हम बायोटेक्नोलॉजी कहते हैं। कह रहा है कि अगर वो हम प्रोडक्ट स्मॉल क्वांटिटी में बना रहे हैं तो वो हमारी जो, अ, ट्रेडिशनल बायोटेक्नोलॉजी कहलाती है, और लार्ज स्केल में बना रहे हैं तो उसे हम मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी कहते हैं। मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी में जैसे आपका टेस्ट ट्यूब बेबी है, सिंथेटिक जीन है, use in developing the DNA vaccine, correcting of correction of the gene, ये सब मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी के पार्ट है। यूरोपियन फेडरेशन ऑफ बायोटेक्नोलॉजी ने क्या किया, इन्होंने कहा ट्रेडिशनल व्यू और मॉडर्न व्यू को हम एक साथ मिला देते हैं वंदना। तो यहां पर कह रहा है वंदना बेटा कि इसमें इन्होंने एक डिफिनीशन दी, बोले integration of natural science and organism cell part of their of molecular analogue produce in the services. कह रहे इसकी टू कोर टेक्निक्स है, genetic engineering and bio processing engineering. Then कह रहा है यहाँ पर ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन का एक ड्रॉबैक क्या है, इसका ड्रॉबैक ये है कि हमारा जो ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन है इसका ड्रॉबैक ये होता है कि ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन का ड्रॉबैक हमारे पास डिजायरेबल कैरेक्टर के साथ साथ अनडिजायरेबल कैरेक्टर भी मिलता है। तो जेनेटिक इंजीनियरिंग के थ्रू हम केवल क्या लेंगे, डिजायरेबल कैरेक्टर लेंगे। तो फर्स्ट टाइम रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाने की कोशिश की स्टैनले कोहन्स और हर्बर्ट बोयर ने, बोयर ने इन्होंने साल्मोनेला टाइफीम्यूरियम पे काम किया 1972 में। इन्होंने प्लाज्मिड यूज किया साल्मोनेला टाइफीम्यूरियम का, और देन इन्होंने उसमें रिस्ट्रिक्शन, इसमें इन्होंने जीन ऑफ इंटरेस्ट जो जोड़ा वो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन था, उसे जोड़ा था डीएनए लाइगेज के द्वारा। एंड देन यहाँ पर इन्होंने वेक्टर को यूज किया, प्लाज्मिड को यूज किया एज ए वेक्टर। देन यहाँ पर कह रहा है कि रिस्ट्रिक्शन न्यूक्लियस जो होते हैं हमारे tools of recombinant DNA technology, enzymes होता है, वेक्टर होता है, होस्ट ऑर्गेनिज्म होता है। 1963 में ई कोलाई के थ्रू हमने निकाला पहला रिस्ट्रिक्शन न्यूक्लियस जिसका नाम रखा गया हिंडी सेकेंड। देन कह रहा है इसमें इसकी जो रिकॉग्निशन सीक्वेंस है वो 6 बेस पेयर्स की होती है। मोर देन 900 रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स जो है आज तक हम लगभग देख चुके हैं, और कह रहा है वो हमने 230 स्ट्रेन्स ऑफ बैक्टीरिया से निकाला है। कह रहा है इसमें जैसे यहाँ पर एक नाम दिया गया है एस्चेरिचिया कोलाई, एस्चेरिचिया कोलाई ई को आर वाई थर्टीन, तो वहां ऐसे यहाँ पर कह रहा है कि जो फर्स्ट वर्ड होता है वो किससे रिप्रेजेंट किया जाता है, वो रिप्रेजेंट किया जाता है जीनस का फर्स्ट लेटर किया जाता है, और जो सेकेंड टू लेटर्स होते हैं वो स्पीसीज से लिए जाते हैं। देन यहाँ पर कह रहा है सर, यहाँ पर कह रहा है न्यूक्लियसेस दो टाइप के होते हैं, एक्सोन्यूक्लियस और एंडोन्यूक्लियस। जो एक जगह से काटे, किसी भी टर्मिनल से काटे वो एक्सोन्यूक्लियस है, और जो पर्टिकुलर साइड से काटे उन्हें हम एंडोन्यूक्लियसेस कहते हैं सर। देन कह रहा है कि most of the restriction endonucleases क्या कट करते हैं, स्टिकी एंड्स कट करते हैं, और कुछ ऐसे होते हैं जो ब्लंट एंड भी कट करते हैं। देन यहाँ पर कह रहा है सर पैलिंड्रोमिक डीएनए सीक्वेंस जो होते हैं इन्हें अपवर्ड और राइटवर्ड दोनों साइड से पढ़ते हैं, तो ये हमेशा कैसे होंगे, सेम चीज प्रोनाउंस करते हैं, है ना, इन्हें हम पैलिंड्रोम सीक्वेंस भी कहते हैं। यहाँ पर कह रहा है सर 2020, 21, 20, 19, 12 में ये पूछा गया। 2017 में डीएनए लाइगेज की बात करी गई सर। इसके बाद याद रखिएगा इंपॉर्टेंट ये है कि हम जिस रिस्ट्रिक्शन न्यूक्लियस से वेक्टर को कट करेंगे, यानी कि जिससे हमने कट किया है अपने फॉरेन डीएनए को, उसी से हम वेक्टर को यूज करेंगे सर। देन यहाँ पर कह रहा है कि हमारा जो आ, हमारा जो रिस्ट्रिक्शन न्यूक्लियस है सर, इसे मॉलिक्यूलर सीजर भी कहते हैं। देन जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के थ्रू हम क्या करते हैं, सेपरेशन ऑफ डीएनए फ्रेगमेंट्स करते हैं। डीएनए निगेटिवली चार्ज मॉलिक्यूल, हम यहाँ पर जो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस है उसमें एग्रोज यूज करते हैं। Agarose is a natural polymer extracted from the seaweed, और ये क्या देता है, सीविंग इफेक्ट देता है, जिसकी वजह से लार्जर मॉलिक्यूल पीछे रह जाता है, स्मॉलर मॉलिक्यूल आगे आता है। इथिडियम ब्रोमाइड के थ्रू हम स्टेन करते हैं, यूवी रेडिएशन डालते हैं, और जो बैंड कलर आता है वो आता है ब्राइट ऑरेंज कलर का सर। और इसको बाहर निकालना यहां से इसे क्या कहते हैं, इल्यूशन कहते हैं सर। देन करा क्लोनिंग वेक्टर की बात करें, नेचुरल क्लोनिंग वेक्टर की बात करें, जो सबसे पहले यूज हुए वो यूज है प्लाज्मिड और बैक्टीरियोफेज, सबसे पहले यूज हुआ था प्लाज्मिड। देन कह रहा है सर इनके कॉपी नंबर जो है 15 से 100 कॉपी नंबर इनके वेरी कर सकते हैं सर। फर्स्ट कह रहा कि कोई भी क्लोनिंग वेक्टर उसमें तीन मेन चीजें होती हैं, origin of replication, selectable marker and साथ ही साथ कह रहा है यहाँ पर क्लोनिंग साइट, क्लोनिंग साइट होती है सर 10। ये third one is the cloning site. कह रहा है सर हमारा पीबीआर 322 जो है फर्स्ट आर्टिफिशियल वेक्टर है, फर्स्ट आर्टिफिशियल वेक्टर है। और कह रहा है सर यहाँ पर हम देख सकते हैं सर कि इसमें जो क्लोनिंग, इसमें जो सेलेक्टेबल मार्कर यूज किया वो यूज किया गया है आपका एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन। कह रहा presence of more than one recognise site, ये नाइन देखिए neet 2022 में पूछी गई सर। कह रहा है कि मतलब एक किसी वेक्टर में जैसे हिंडी थर्ड है तो हिंडी थर्ड की केवल एक ही साइट है सर, और कहीं दूसरा हिंडी थर्ड साइट नहीं है सर, ठीक है। जैसे कह रहा है एस एल ए फर्स्ट है तो एस एल ए फर्स्ट की केवल एक साइट है। अब एस एल ए फर्स्ट की एक से ज्यादा रिकॉग्निशन साइट होती तो फिर भैया इसके फ्रेगमेंट्स हो जाते सर। ये नीट। देन क्या रोप क्या है sir, replic plasmid replication of, of the plasmid नहीं है सर, इसका फुल फॉर्म होता है प्रोटीन ऑफ रेप्लिकेशन, गलत है सर, यहां पर ये गलत लिखा है, प्रोटीन ऑफ रेप्लिकेशन। ये इसका फुल फॉर्म क्या होता है, इसका फुल फॉर्म होता है प्रोटीन्स ऑफ रेप्लिकेशन, ठीक है सर। इन्हें हम लोग क्या कहते हैं, प्रोटीन्स ऑफ रेप्लिकेशन। देन कह रहा है सर यहां पर बात की गई जो ब्लू कलर की बात कर रहा है ये पीयूसी वेक्टर की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है, पीयूसी वेक्टर की। देन कह रहा है कि टीआई प्लाज्मिड हमने बैक्टीरिया में यूज किया, रिट्रोवायरस एनिमल्स में यूज किया सर। कह रहा है सर हमारा डीएनए हाइड्रोफिलिक मॉलिक्यूल होता है और उसे बैक्टीरिया में डालने के लिए उसे हमें क्या करना पड़ता है, उसे उस बैक्टीरिया सेल को कॉम्पिटेंट बनाना पड़ता है और इसके लिए हम डाइवैलेंट कैटायन से उसको ट्रीट करते हैं और पहले हम उसे डालते हैं गर्म पानी में और देन ठंडे पानी में और देन फिर से गर्म पानी में। देन कह रहा है डीएनए इनटू होस्ट माइक्रो इंजेक्शंस की बात करें तो इसे एनिमल्स में यूज किया जाता है सर। और अगर हम बात करें बायोलिस्टिक गन और जीन गन, इसे हम प्लांट के केस में यूज करते हैं। Disarm pathogen also a transforming process. Then कह रहा है sir process of recombinant DNA technology के जो मेन स्टेप्स हैं वो छह हैं और यही कोर छह टॉपिक्स हैं। Isolation of DNA, fragmentation of DNA by destruction of nucleus, isolation of desirable DNA fragment, ligation of DNA fragment to the vector and transferring the recombinant DNA into the host and culturing the host and the medium in large scale destruction of the desirable product. Then bacterial cell wall lysozyme से टूटती है, प्लांट सेल वॉल सेलुलोज से, फंगल की काइटिन से सर। और कह रहा है सर पॉलीमर पीसीआर के तीन मेन स्टेप है, डीनेचुरेशन, एनलाइंग और एक्सटेंशन। 2020, 2022, 21 और 18 में पूछा गया। सर जो हमारे, हमारे ये लाइन जो हमारे यहाँ दी गई है कि हमारे जो, अ, प्राइमर्स होते हैं वो क्या होते हैं, ओलिगोन्यूक्लियोटाइड्स होते हैं सर, याद रखिएगा। और अगर आप वन, वन बिलियन कॉपी बन सकती है, वन अप्रोक्सीमेटली वन बिलियन साइकिल बन सक, अ, कॉपी बन सकती है 30 साइकिल चलाने पर सर। देन कह रहा कि हाई टेम्परेचर में कौन सर्वाइव कर पाता है, तो थर्मस एक्वेटिकस से निकलने वाला पॉलीमरेज, उसे कहते हैं टैग पॉलीमरेज। देन यहाँ पर कह रहा है सर कि फिजियोलॉजी की मोस्ट लॉग, अ, अगर आपको अभी बहुत ज्यादा ग्रोथ चाहिए तो आपको बायोरिएक्टर्स की जरूरत पड़ती है। और बायोरिएक्टर्स जो होते हैं हमारे वो 100 से 1000 लीटर तक की कैपेसिटी रख सकते हैं। ये जो बायोरिएक्टर्स होते हैं इनमें पीएच कंट्रोल सिस्टम होता है, टेम्परेचर रेगुलेट सिस्टम होता है, सबस्ट्रेट को रेगुलेट कर सकते हैं, साल्ट, विटामिन, ऑक्सीजन सबके कंसंट्रेशन को रेगुलेट किया जा सकता है सर। और बायोरिएक्टर्स जो होते हैं कह रहा है कि एजिटेटिंग सिस्टम इनमें होता है, ऑक्सीजन डिलीवरी सिस्टम होता है, फॉर्म कंट्रोल सिस्टम होता है, टेम्परेचर कंट्रोल सिस्टम होता है, पीएच कंट्रोल सिस्टम होता है, सैंपल पोर्टिंग सिस्टम होता है सर। कह रहा है after completion of the biosensing stage product of the subject to the इनमें सीरीज ऑफ प्रोसेस जैसे separation, purification, preservation and the clinical trial sir. And downstream processing, quality control, testing, variety from product to product ये क्या करती है, वेरी करती है। बिल्कुल सही सर। तो यहाँ पर क्या रहा है सर, हाँ पवन का पवन कुमावत भैया, जय श्री राम भैया आपको। आ, सर सूरज त्यागी जी सर इसका टेम्परेचर हाँ पूछा जाता है, किसका टेम्परेचर पूछा जाता है, आप क्या पूछ रहे हैं सर, किसका टेम्परेचर भैया जल्दी से बताइए किसका टेम्परेचर पूछना चाहते हैं। नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है बायोटेक्नोलॉजी का वो है हमारा बायोटेक्नोलॉजी इट्स एप्लीकेशन। तो अगर हम एप्लीकेशन पे आते हैं सर तो कह रहा है एप्लीकेशन में बहुत सारे एप्लीकेशन हैं बायोटेक्नोलॉजी के। इनकी अगर हम लोग बात करते हैं सर तो कह रहा है यहाँ पर biotechnology learn for the previous chapter sense deal with the industrial scale, biopharmaceutical, biological use and the genetical modification crop, fungi, fungi, uh, genetically modified fungi, genetically modified plant, genetically modified animal. Application of biotechnology include the therapeutic, diagnostic, genetically modified crop, agriculture and the processed food, bioremediation, waste treatment, energy production and then कह रहा है यहाँ पर हम बेसिकली तीन चीजों पे काम करते हैं। एक तो हम एक बेस्ट कैटलिस्ट बनाना चाहते हैं, है ना, बायोटेक्नोलॉजी में आज की डेट में जो रिसर्च के टॉपिक है वो क्या है, हम बेस्ट कैटलिस्ट बनाना चाहते हैं, पहली बात। दूसरी बात हम क्या करना चाहते हैं, ऑप्टिमम कंडीशंस प्रोवाइड करना चाहते हैं और डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग को बेहतर बनाना चाहते हैं। देन कह रहा है कि बायोटेक्नोलॉजी के मेजर दो यहाँ पर यूज बताए गए हैं, एक तो एग्रीकल्चर में बताया गया है और दूसरा बताया गया है यहाँ पर मेडिसिन में सर। तो एग्रीकल्चर तीन प्रकार की है, एग्रोकेमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर, दूसरी हमारी ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर है और तीसरी genetically engineered based crop agriculture है सर। तो यहाँ पर कह रहा है सर कि हमें genetically genetically engineer based crop based agriculture में जो मेन चीजें हमें करनी है वो करनी क्या है, हमें बनानी है बायो बायोटिक स्ट्रेस टॉलरेंट में हमें बनानी है हमारी हमारी जो क्रॉप्स है उनको कोल्ड, ड्रॉट और साल्ट और हीट के लिए क्या होनी चाहिए, टॉलरेंस होनी चाहिए। हमें पेस्ट रेजिस्टेंस क्रॉप बनानी है, पोस्ट हार्वेस्टिंग लॉस को हमें कम करना है सर, साथ ही साथ कर रहा है उनके मिनरल यूज की एफिशिएंसी को बढ़ाना है, ऐसी हमें क्रॉप बनानी है। Enhance the nutritional value of the food, golden rice vitamin A sir 12, 15 और 19 से पूछा गया।
इसके बाद बीटी बैसिलस थुरिंजिएंसिस की बात की गई है, 2013, 17, 20 में पूछा गया। बैसिलस थुरिंजिएंसिस एक बैक्टीरिया है जिसके अंदर प्रोटॉक्सिन बनता है, एक प्रोटीनस मॉलिक्यूल बनता है सर। और ये जो हमारा, ये जो प्रोटीनियस मॉलिक्यूल हमारा बनता है सर, ये प्रोटीनियस मॉलिक्यूल ध्यान दीजिएगा भैया, ये प्रोटीनियस मॉलिक्यूल क्या करता है, इंसेक्ट के मिड गट में जाकर के, मिड गट में क्या मिल जा रही है, अल्कलाइन पीएच, और उसके गट को क्या कर देता है, फाड़ देता है, और इसकी वजह से हमारा जो इंसेक्ट है वो आ, मर जाता है सर। तो इस बैसिलस थुरिंजिएंसिस ये जो प्रोटीन है उस जीन को हम क्राई जीन कहते हैं, और क्राई जीन को निकाल करके हमने कहाँ डाल दिया, कॉटन के प्लांट्स में। तो अगर कॉटन के कॉटन बॉल वॉर्म को बच्चे से हमारे कॉटन प्लांट्स को बचाने के लिए हम यूज करते हैं cry first AC, cry second AB, और हम यूज करते हैं कॉर्न बोरर के लिए यूज यूज करते हैं क्राई फर्स्ट एबी यूज करते हैं सर। देन इसके बाद बात की गई यहाँ पर आर रिकॉम्बिनेंट, यहाँ पर कह रहा है टोबैको प्लांट को मिल्वाडिगाइन इनकॉग्निसा से बचाने के लिए हम लोग यूज करते हैं क्या, आरएनए आई, आरएनए इंटरफेरेंस को यूज करते हैं सर। मिल्वाडिगाइन इनकॉग्निसिया क्या है सर, ये एक निमेटोड होता है सर। देन यहाँ पर कह रहा है सर, नेक्स्ट यहाँ पर कह रहा है कि मेडिसिन में अगर हम बात करते हैं तो आज की डेट में लगभग लगभग आज की डेट में अगर हम लगभग लगभग बात करें तो हमारे पास 30 से ज्यादा, लगभग 30 रिकॉम्बिनेंट थेरेपेटिक ड्रग्स अवेलेबल है सर। लेकिन इंडिया में कितनी अवेलेबल है, 12 अवेलेबल है सर। और इनमें से कह रहा है सर यहाँ पर इंसुलिन को जो हमने बनाई है आर्टिफिशियली, देखिए जो हमारी प्रो इंसुलिन होती है उसमें ए पॉलीपेप्टाइड भी होता है, उसमें बी पॉलीपेप्टाइड भी होता है और सी भी होता है। तो सी पॉलीपेप्टाइड को हमारा गोल्गी बॉडी हटा देता है। लेकिन हमारी जब आर्टिफिशियल उसने बनाया तो ये एली लिली ने बनाई थी। किसने बनाई थी, एली लिली। एली लिली एक अमेरिकन कंपनी है जिसने बनाई थी आर्टिफिशियल फर्स्ट हार्मोन बनाया, और कह रहा है DNA sequence of the corresponding the A and B chain, human insulin introduce them and the plasmid E coli produce the insulin chain, and chain A and B where are processed to separately extract the combination creating the difficulty disulfide bond. Then यहाँ पर जीन थेरेपी की बात कर रहा है। जीन थेरेपी हमने किसमें करी सर, 4 साल की बच्ची है सर, सबसे पहले इसमें की थी 1990 में सर। इसे थी क्या, एडिनोसिन, इसे एडिनोसिन डीएमिनेज एंजाइम की डिफिशियंसी थी। एडिनोसिन डीएमिनेज एंजाइम की डिफिशियंसी जिसमें होती है उसमें विटामिन, उसमें जो उसका बी लिम्फोसाइट है वो टी लिम्फोसाइट मैच्योर नहीं होता, तो इम्यून सिस्टम उसका वीक हो जाता है। तो इसमें बेसिकली हमारे पास कौन कौन सी चीजें अवेलेबल थी, हम क्या क्या कर सकते थे, हम उस पेशेंट में क्या कर सकते हैं, एंजाइम थेरेपी दे सकते हैं। उसे क्या दे सकते हैं, एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी, थेरेपी दे सकते हैं। उस बच्चे को हम बोन मैरो ट्रांसप्लांट करा सकते हैं, लेकिन ये दोनों ही परमानेंट सोल्यूशन नहीं थे। तीसरा हमने क्या यूज किया सर, हमने उस बच्चे की लिम्फोसाइट को निकाला और लिम्फोसाइट को निकाल करके हमने उसमें क्या किया, नॉर्मल जीन में जोड़ा हमने क्या, वेक्टर में नॉर्मल जीन जोड़ा और उस लिम्फोसाइट में कराए हमने इंट्रोड्यूस करा दिया। ये हमने जो जीन थेरेपी पहली बार करी, इसके थ्रू हमने क्या किया सर, हमने उस बच्चे को परमानेंटली सोल्यूशन तो नहीं दे पाया, लेकिन हाँ एनसीईआरटी करी कि अगर यही प्रोसीजर अर्ली स्टेज में हो जाए तो हम परमानेंट सोल्यूशन इसका खोज सकते हैं। बस इससी इतनी सी बात यहाँ पर है सर। देन इसके बाद यहाँ पर क्या रहा है, देन इसके बाद यहाँ पर क्या रहा है क्या, आ, आपके आपकी दो तरीके की यहाँ पर डायग्नोस्टिक टेस्ट बताए गए हैं। एक डायग्नोस्टिक टेस्ट यहाँ पर जो बताया गया वो ये बता रहा है साहब कि एक होते हैं आपके लेट डिटेक्शन और एक होते हैं अर्ली डिटेक्शन। अर्ली डिटेक्शन की बात करते हैं तो उसमें यहाँ पर कह रहा है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी है, पॉलीमर चैन रिएक्शन है और एलाइजा है, एंजाइम लिंक इम्यूनोसॉर्बेंट एसे है सर। और ये कह रहा है सर जो हमारे जो अर्ली डिटेक्शन होते हैं वो पैथोजन को वो पैथोजन को बहुत अर्ली स्टेज में क्या कर लेते हैं, पता कर लेते हैं सर। देन कह रहा है ट्रांसजेनिक एनिमल्स की बात करें अगर, तो कह रहा है ट्रांसजेनिक एनिमल्स जो है लगभग जितने भी हैं वो लगभग लगभग मैमल्स हैं। हाँ, फिशेस भी होती हैं सर, मोस्ट ऑफ देम देखो रैट है, रैबिट है, पिग है, सीप है, काऊ है। कह रहा है कि जितने भी मैमल्स है ट्रांसजेनिक उनमें 95% तो क्या है माइस है सर। ट्रांसजेनिक एनिमल्स के थ्रू हम करते क्या है, नॉर्मल फिजियोलॉजी एंड डेवलपमेंट को पता करते हैं, स्टडी ऑफ डिजीजेस की करते हैं सर। साथ ही साथ कह रहा है सर हम लोग बायोलॉजिकल प्रोसेस में यूज करते हैं इसे, वैक्सीन सेफ्टी टेस्टिंग में यूज करते हैं और केमिकल सेफ्टी टेस्टिंग में यूज करते हैं। एथिकल इश्यूज में आप याद रखिएगा जीएसी गवर्नमेंट यहाँ पर कह रहा है genetically engineer approval community sir. इसके बाद यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट बात आती है वो आती है हमारी बायोपायरेसी। बायोपायरेसी में आप याद रखिएगा सर एक अमेरिकन कंपनी है, उसने उन्नीस सौ सत्तानवे में क्या किया, अमेरिकन कंपनी ने बासमती राइस को पेटेंट करा लिया। यूएस पेटेंट ट्रेडमार्क ऑफिस में बासमती राइस को पेटेंट करा लिया। कैसे पेटेंट कराया, हमारी वैरायटी को अपने डॉर्फ वैरायटी के साथ वैरायटी क्रॉस करा के बोला कि ये बासमती की न्यू वैरायटी है और इसको इस तरीके के जो काम होते हैं उनको हम लोग कहते हैं biopiracy. Biopiracy the term used to refer the using the bio resources by the multinational companies and other organization without proper authorization from the country and people concerned without the compensatory payments. बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? ये तो हो गई हमारी लाइन बाय लाइन की बात, ठीक है सर। अब आ जाते हैं हम लोग क्विक रिवीजन पे। अगर हम क्विक रिवीजन पे आते हैं सर अपने क्विक रिवीजन नोट्स के थ्रू, तो क्विक रिवीजन नोट्स के थ्रू हम देखेंगे बायोटेक्नोलॉजी एप्लीकेशन में कह रहा है बायोटेक्नोलॉजी का एप्लीकेशन जो है वो कह रहा है बहुत सारी चीजों में है, थेरेपेटिक, डायग्नोस्टिक, जेनेटिकली। देन कह रहा है इसके बताइए बायोटेक्नोलॉजी की जो तीन मेन मेन आज की डेट में बायोटेक्नोलॉजी एप्लीकेशन में हम बायोटेक्नोलॉजी के थ्रू अपनी बायोटेक्नोलॉजी की कितनी चीजों को बेहतर बनाना चाहते हैं, कितनी चीजें हैं जिनको हम बेहतर बनाना चाहते हैं, बताइए भैया।
यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म की नेचुरल डेथ नहीं होती है, बस इतनी सी बात कह रहे हैं sir. Shubham, Shivam Mishra ji, unicellular organism की नेचुरल डेथ नहीं होती है, ठीक है सर। एक्सीडेंटल डेथ हो जाएगी अलग बात है, लेकिन नेचुरल डेथ नहीं होगी, ठीक है। जल्दी से बोलिए भैया, जल्दी से बोलिए। यस, तीन चीजों में मदद करती है, बेस्ट कैटलिस्ट बनाने में, ऑप्टिमम कंडीशन और डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग। देन इसके बाद देखिए सर, बताइए कितने टाइप की एग्रीकल्चर है जो अवेलेबल है, how many type of agriculture हमारे देश में अवेलेबल है। जय यादव जी, जी के मीणा, यस, तीन प्रकार की है सर। एक तुम्हारी कौन सी है, agrochemical based agriculture, organic agriculture और जेनेटिकल इंजीनियरिंग बेस्ड एग्रीकल्चर। अच्छा भैया, ग्रीन रिवॉल्यूशन के थ्रू, ग्रीन रिवॉल्यूशन के थ्रू हमने अपने फूड प्रोडक्शन को बढ़ाया है सर। अच्छा बताइए, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म बना करके, जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट बना करके हमने एक राइस बनाया जिसे गोल्डन राइस कहते हैं। बताइए गोल्डन राइस किस विटामिन में, किस विटामिन का कंसंट्रेशन गोल्डन राइस में सबसे ज्यादा होता है, किस विटामिन का कंसंट्रेशन गोल्डन राइस में सबसे ज्यादा होता है, जल्दी से बताइए। किस विटामिन में गोल्डन राइस का कंसंट्रेशन सबसे ज्यादा है, जल्दी से बोलिए भैया, बोलो भाई, किस राइस में गोल्डन, किस राइस में सबसे ज्यादा है, बोलो भाई। विटामिन ए का है, बिल्कुल सही बात है, क्या बात है। चलिए नेक्स्ट देखिए भैया क्या कह रहा है यहाँ पर। नेक्स्ट कह रहा है सर हम, हमने गोल्डन राइस बैसिलस थुरिंजिएंसिस की बात कर रहा है। बैसिलस थुरिंजिएंसिस कह रहा है सर यहाँ पर कि ये स्पेसिफिक होता है, जैसे कि लेप्टोप्टेरन्स के लिए टोबैको वॉर्म और आर्मी वॉर्म एंड सिलोप्टेरन बीटल्स कहलाता है, डिप्टेरन्स फ्लाइज और मॉस्किटो आते हैं सर। ये स्पीसीज स्पेसिफिक होते हैं। कह रहा है बीटी जो होता है ये प्रोटीन होता है सर, क्रिस्टल इनएक्टिव होता है, एक्टिव किस पीएच पे होता है, अल्कलाइन पीएच पे एक्टिवेट होता है। साथ ही साथ जब ये एक्टिवेट हो जाता है तो मिड गट को क्या करता है, उसमें छेद कर देता है, उसे तोड़ देता है, इसकी वजह से इंसेक्ट की डेथ हो जाती है। देन यहाँ पर कह रहा है सर ये जो बीटी जीन होता है ये बैसिलस थुरिंजिएंसिस से निकाला जाता है। एंड कह रहा है कि सर ये choose the gene develop in the crop and the targeted pest and the BT is the insect group specific होता है सर। यानी अभी मैंने कहा था ये इंसेक्ट स्पेसिफिक होता है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि कॉटन बॉल वॉर्म के लिए कौन सा है, है क्राई जीन, क्राई फर्स्ट एसी और क्राई सेकंड एबी है। और कॉर्न बोरर के लिए कौन है, क्राई फर्स्ट एबी, ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है सर। देन अगर पेस्ट रेजिस्टेंस के लिए बात करें अगर हम, तो मेलवाडिगान इनकॉग्निसिया एक निमेटोडा है जो टोबैको प्लांट की रूट को क्या करता है, हार्म पहुंचाता है। और इससे हमने बचाने के लिए हमने उसी की डिफेंस मैकेनिज्म को यूज किया, that is the, that is a cellular defence mechanism जिसे कहते हैं आरएनए इंटरफेरेंस, ठीक है सर। देन यहाँ पर कह रहा है कि हमारे पास 30 टाइप की थेरेपेटिक ड्रग्स ओवर वर्ल्ड में अवेलेबल है और इंडिया में 12 प्रकार की। अच्छा एक बात बताइए, हम, हम इंसुलिन का इंजेक्शन क्यों लेते हैं, हम इंसुलिन की टेबलेट्स क्यों नहीं लेते?
हम इंसुलिन की टेबलेट्स क्यों नहीं लेते? इंसुलिन का इंजेक्शन लेते हैं, इंसुलिन की टेबलेट्स क्यों नहीं लेते? बताइए, इंसुलिन की टेबलेट्स हम क्यों नहीं लेते? जल्दी से बताइए। हम इंसुलिन का इंजेक्शन तो लेते हैं बट इंसुलिन की टेबलेट्स क्यों नहीं लेते? बिल्कुल सही कह रही सुमन कुमारी, क्योंकि वो डाइजेस्ट हो जाएगा। क्या बात है। चलिए अच्छा बताइए नेक्स्ट आ रहा है, देखिए insulin was earlier extracted from the pancreas, slaughter cattle, pigs, pig and cause to the patient to develop the allergy and other type of reactions in the foreign proteins. Then यहाँ पर कह रहा है sir insulin consist of two short polypeptide chain, disulphide bond, chain A and chain B, and कह रहा है during the C C peptide is remove हो जाता है सर, यानी फंक्शनल प्रोटीन के पास ए और बी पेप्टाइड होता है सर। 1983 में इली लिली ने बनाया था, अमेरिकन कंपनी है सर। इन्होंने ए पॉलीपेप्टाइड और बी पेप्टाइड पॉलीपेप्टाइड को अलग अलग बनाया और बाद में आपस में जोड़ दिया sir. Chain A and B were produce separately sir. And gene therapy कह रहा है सर सबसे पहले 4 साल की बच्ची में हुई थी, है ना, 1990 में हुई थी सर। देन कह रहा है सर यहाँ पर एडीए डिफिशियंसी जो होती है उसके हमारे पास और भी क्या यूज हो सकते हैं, एक हो सकता है बोन मैरो ट्रांसप्लांट, एक हो सकता है enzyme replacement therapy sir. Then इसके साथ साथ कह रहा है हमने यहाँ पर यूज किया था लिम्फोसाइट्स को, उसके यूज किया हमने उसमें नॉर्मल जीन डाला था, इसे यूज किया था रिट्रोवायरस, रिट्रोवायरस यूज किया था हमने। एंड साथ ही साथ कह रहा है सर ये भी जो जीन थेरेपी हमने 4 साल के बच्चे में की थी वो परमानेंट सोल्यूशन नहीं था, लेकिन हाँ उसके बाद और भी बहुत सारे रास्ते हमारे लिए खुल गए, बस इतनी सी बात जरूर हुई। देन यहाँ पर कह रहा है मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस की अगर हम लोग बात करें तो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, पीसीआर है, एंजाइम लिंक इम्यूनोसॉर्बेंट ऐसे है, ये सारे अर्ली डायग्नोस्टिक टेस्ट में आते हैं सर। देन यहाँ पर कह रहा है सर, देन यहाँ पर कह रहा है कि very few concentration of bacteria virus can be detected the amplification of PCR sir. Then कह रहा है sir probe signalling stand for DNA and RNA, radio molecules को यूज करके hybridization and complementary DNA into clone cell allowed the detection of the using the autoradiography. ELISA आप सारे लोग जानते हैं, enzyme link immunosorbent assay sir. Transgenic animal जो है जितने भी उनमें 95% माइस है सर। ट्रांसजेनिक एनिमल्स के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, study of normal physiology and development, study of disease, biological product, vaccine safety, chemical safety को हम यूज कर सकते हैं। कह रहा सर इसके द्वारा हम बहुत सारी डिजीजेस हैं जिसके ऊपर हम बहुत, जिसके लिए, जिसकी हम बहुत सारी मेडिसिन भी इसके द्वारा बना सकते हैं। देन कह रहा है अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन एम्फाइसीमा में यूज होता है। 1997 में फर्स्ट ट्रांसजेनिक काउ जो थी हमारी, है ना, रोजी, उसके थ्रू हमने क्या बनाया, 2.4 ग्राम पर लीटर हमने ह्यूमन अल्फा एल्बुमिन उसमें प्रोटीन का कंसंट्रेशन बढ़ाया। जीएसी का फुल फॉर्म याद रखिएगा sir, जेनेटिकली इंजीनियर अप्रूवल कमेटी कहते हैं सर। और कह रहा है कि हमारे पास लगभग 2 लाख राइस की वैरायटी और बासमती की केवल अगर देखें तो 27 डॉक्यूमेंट्री है सर। और कह रहा है सर बायो पायरेसी बिल्कुल याद रखिएगा, सीधे सीधे क्वेश्चन यहां से पूछा गया है सर। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई सर?
हाँ बिल्कुल सर, चलिए आगे बढ़ते हैं सर। तो इस सेशन का हमारा जो अगला, अगला जो हमारा टॉपिक है वो है हमारा पी, PYQs। तो PYQs पे आ जाते हैं हमारे PYQs Biotechnology के, Biotechnology के PYQs पे आ जाते हैं। चलिए PYQs आप Biotechnology पे आ जाते हैं बच्चा पार्टी। चलिए डन। तो हमारे इस सेशन का पहला क्वेश्चन क्या है देखिए सर, फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा पार्टी और बताइए। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? फर्स्ट क्वेश्चन है the cutting of DNA at the specific location become possible with the discovery of, किसकी डिस्कवरी के बाद ये पॉसिबल हो पाया कि हम किसी डीएनए को एक स्पेसिफिक साइट से कट कर सकते हैं? बताइए भैया, ये पॉसिबल कब हो पाया? किसकी खोज के बाद? रिस्ट्रिक्शन रिस्ट्रिक्शन एंजाइम की खोज के बाद ये पॉसिबल हो पाया सर। सेलेक्टेबल मार्कर क्या होता है? सेलेक्टेबल मार्कर्स होते हैं वो जीन जो सेलेक्ट करते हैं आपके recombinant and non recombinant and transformant and non transformant के बीच, है ना सर। लाइगेजेस क्या होते हैं? ये आपके डीएनए मॉलिक्यूल्स को आपस में जोड़ते हैं। प्रोब्स जो होते हैं वो आर्टिफिशियल सिंथेसाइज पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन्स होती हैं। बिल्कुल सर, नोट्स आपको, आपको मिल जाएँगे कहाँ पर? टेलीग्राम ग्रुप पे, है ना, या फिर new light ऐप पे चले जाइए, वहाँ पर नोट्स मिल जाएँगे। ठीक है सर, यस, ग्लू करते हैं। म-, बिल्कुल सर, दीवान साहब, रवि राजन, बा, ठीक है, आगे बढ़ते हैं सर। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखते हैं सर, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, कह रहा है introduction of T DNA into the plant involve, कह रहा है introduction of T DNA plant, into the plant involves, क्या इन्वॉल्व करेगा? कह रहा है exposing the plant to cold for the brief period, नहीं, allowing the plant root in the stand in the water, infection of plant by agrobacterium tumefaciens. Answer क्या जाएगा सर? थर्ड जाएगा सर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which are following is a restriction endonuclease, इनमें से कौन है जो रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज है? Hind D second is the restriction endonuclease. Protease protein को डाइजेस्ट करता है, ये भी नहीं होगा सर। आंसर जाएगा हमारा फर्स्ट। आंसर क्या जाएगा सर? फर्स्ट जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is not a feature of plasmid, इनमें से कौन है जो प्लाज्मिड का फीचर नहीं है? इंडिपेंडेंट रेप्लिकेशन होता है, सर्कुलर स्ट्रक्चर होता है, ट्रांसफॉर्मेबल होता है, सिंगल स्टैंडर्ड होता है, नहीं सर ये गलत हो गया सर। तो आंसर यहाँ पर क्या जाएगा? डी जाएगा सर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है, कह रहा है सर टैग पॉलीमरेज, किसकी बात कर रहा है सर? यहाँ पर बात कर रहा है टैग पॉलीमरेज की बात कर रहा है। देखिए सर टैग पॉलीमरेज की बात कर रहा है, Taq polymerase, Taq polymerase enzyme is obtained from Thermus aquaticus. First option ही हो गया सर। थर्मोबैसिलस फेरिडॉक्सिन गलत है, बैसिलस गलत हो गया, स्यूडोमोनास गलत हो गया, थर्मस एक्वेटिकस सीधा सीधा क्वेश्चन है सर, तो आंसर हमारा जो है जाएगा क्या? फर्स्ट आंसर जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 19, foreign DNA and plasmid cut by the same restriction nuclease can join to form the recombinant DNA to use. तो जोड़ने में कौन यूज होता है? डीएनए लाइगेज यूज होता है। इको आर वन तो हमारा क्या है सर? रिस्ट्रिक्शन न्यूक्लियस है। टैग पॉलीमरेज तो पीसीआर में यूज होता है। पॉलीमरेज थर्ड तो छोड़िए सर, कोई मतलब नहीं है सर। आंसर जाएगा सर हमारा फर्स्ट। देन क्वेश्चन नंबर 20 पे आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है stir tank bioreactor have it design for, ये किस चीज के लिए डिजाइन होते हैं? ठीक है सर, तो कह रहे हैं डिजाइन होते हैं इंश्योरिंग द एनारोबिक का कंडीशन, गलत हो गया सर। प्यूरिफिकेशन ऑफ प्रोडक्ट नहीं सर, वो तो डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग में होता है। एडिशनल प्रिजर्वेशन ऑफ प्रोडक्ट गलत हो गया sir. Availability of oxygen throughout the process is the right answer sir. Answer जाएगा हमारा 4। आंसर क्या जाएगा? 4। देन क्वेश्चन नंबर 21, which of the following is not a not a component of downstream processing. इनमें से कौन है जो डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग का कंपोनेंट नहीं है सर? तो कह रहा है एक्सप्रेशन नहीं है सर, ये तो बायोरिएक्टर में होता है। सेपरेशन होता है, प्यूरिफिकेशन होता है, प्रिजर्वेशन होता है। Then DNA fragments are, DNA fragment जो होते हैं हमारे, कह रहा है आइदर पॉजिटिवली और negatively charge dependent on their size, गलत बात है सर। निगेटिवली चार्ज होते हैं, सीधी बात है सर, है ना सर, पॉजिटिवली चार्ज तो नहीं होते sir. DNA fragment separated one and average gel, agarose gel can you visualize after the staining with, किसके थ्रू हम स्टेन करते हैं सर? इथिडियम ब्रोमाइड के थ्रू सर। आंसर जाएगा हमारा फर्स्ट। नेक्स्ट देखते हैं sir, what is the criteria, criteria for DNA fragment move to the agarose gel, gel electrophoresis, negatively charge transfer to the not move, large molecule size further move, गलत, small fragment size further move. Answer जाएगा third, due to the sieving effect, due to the sieving effect answer जाएगा third. Then question number 25, a gene whose expression help into the identify the transform the cell is known as, a gene whose expression help to identify transform cell. ठीक है सर, कह रहे हैं gene whose expression help to identify transform cell, ठीक है sir, known as structural gene, selectable marker, vector, that is the selectable marker sir. ठीक है ना, कह रहा है जो हेल्प करता है ट्रांसफॉर्म और नॉन ट्रांसफॉर्मेंट के बीच पता करने को सर। हाँ ठीक है सर, अखिल रावत जी खुश रहिए भैया। Yes, selectable marker is the right answer. Ji structural gene तो उसका पार्ट होता है सिस्ट्रॉन का सर, सिस्ट्रॉन का, का पार्ट होगा। देन वेक्टर तो नहीं होगा, वेक्टर तो ओराई प्रोवाइड करता है, प्लास्मिड भी नहीं होगा। नेक्स्ट यहाँ पर क्या रहा है sir, the process of separation and purification expression of protein before the marketing is called. तो मार्केटिंग से पहले की जो प्रोसेस है ये क्या कहलाती है? ये कहलाती है हमारी downstream processing sir. Next question देखते हैं, the correct order of step of polymer chain reaction. PCR का करेक्ट सीक्वेंस क्या है सर? पहला डीनेचुरेशन, फिर एनालाइंग, फिर एक्सटेंशन, पहला ही सही हो जाएगा सर।
देन नेक्स्ट स्टेप क्या रहे हैं सर, नेक्स्ट स्टेप क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है following statement describe the characteristic of the enzyme restriction endonuclease, identify the incorrect statement. तो इसमें इनकरेक्ट देखना है। Enzyme cut the DNA molecule and identify the position within the DNA, सही है sir. Enzyme bind with the DNA specific site cut only one of the twisted, गलत हो गया सर, तो आंसर जाएगा हमारा सेकंड। हाँ भाविक, हाँ नमस्ते भैया। चलिए सर आगे बढ़ते हैं सर, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Question number 29, DNA replication, DNA replication out of the mixture of the biomolecule can achieve by treating with, sorry DNA precipitation out of the mixture biomolecule can be achieve by treating with. तो आइसोलेशन के लिए हम क्या करते हैं, इसके लिए हम चिल्ड एथेनॉल डालते हैं सर, है ना सर। अभी थोड़ी देर पहले हमने आपसे पूछा था यूज द चिल्ड एथेनॉल, याद आया कि नहीं याद आया? इसमें हम लोग क्या यूज करेंगे, इसमें हम लोग यूज करते हैं चिल्ड एथेनॉल को यूज करते हैं। किसको यूज करते हैं, चिल्ड एथेनॉल को यूज करेंगे। डन है सर। नेक्स्ट देखिए सर क्वेश्चन हमारा यहाँ पर क्या है, which of the following equipment is easily required to growing the microbe large scale industrial production, that is the bioreactor. Answer जाएगा हमारा बायोरिएक्टर इज द, हाँ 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 हाँ, which of the following equipment essentially required for growing the microbe in large scale, ना ना हाँ बिल्कुल सर बायोरिएक्टर जाएगा, आंसर जाएगा डी। देन कह रहा है sir identify the wrong statement with regard the restriction nuclease, कह रहा है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट है जो रॉन्ग, स्टेटमेंट रॉन्ग है। They are useful the genetic engineering, सही है sir. Sticky ends can be joined by using the DNA ligase, गलत हो गया सर, ये तो हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़ते हैं सर। देन इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट यहाँ पर स्पेसिफिक पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस भी रिकॉग्नाइज है इको आर वन। इको आर वन का जो पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस है वो कौन है, जी ए टी टी सी और जी ए ए टी टी सी। आंसर क्या जाएगा, थर्ड जाएगा सर। देन इसके बाद choose the correct pair of the following, इनमें से कौन सा है जो सही है सर। फिर nucleases separated two strand of DNA, exonucleases make the specific position, गलत हो गया। Ligases join the two DNA molecule, answer जाएगा हमारा थर्ड, आंसर क्या जाएगा थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा था sequence that control the copy number of DNA vector that is the, that is the ori site. वो किस पे डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है ओराई साइट पे कि ओराई किस तरीके का है, इस पे डिपेंड करेगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है gel electrophoresis separated DNA sequence visualize with the help of the ethidium bromide, ethidium bromide and UV radiation. ठीक है, इंफ्रारेड की यूवी रेडिएशन, आंसर जाएगा, आंसर जाएगा D, that is the UV radiation. अगला क्वेश्चन कर रहा है बैसिलस थ्यूरोजेनेसिस। बैसिलस थ्यूरोजेनेसिस की बात कर रहा है तो बैसिलस थ्यूरोजेनेसिस जो है क्राई प्रोटीन इससे हमारा मिलता है, फोर्थ होगा सर, तो आंसर हमारा फोर ही हो जाएगा क्योंकि एक ही ऑप्शन है। आगे भी देख लेते हैं, थर्मस एक्वेटिकस जो होता है DNA polymerase, okay sir. Agrobacterium tumefaciens होगा, क्लोनिंग वेक्टर फर्स्ट जाएगा सर। साल्मोनेला टाइफीमुरियम क्या होता है, construction of first recombinant DNA molecule, answer जाएगा डी जाएगा। DNA stain one of the gel, uh, gel stain with the ethidium bromide and view under the ultraviolet appear in the bright orange bands. Bright orange band is the right answer. 37 का क्या जाएगा, 37 का जाएगा फर्स्ट सर। देन इसके बाद देखते हैं sir next question sir, which of the following is the correct sequence of the step in the PCR. ठीक है, देखिए क्वेश्चन रिपीट हो रहा है sir, denaturation, extension, annealing, answer जाएगा हाँ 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 नहीं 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 डीनेचुरेशन गलत हो गया सर, डी यहाँ पर जाएगा डीनेचुरेशन, एनालाइंग और एक्सटेंशन, आंसर जाएगा 4, आंसर जाएगा यहाँ पर 4। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है क्वेश्चन नंबर 39, क्वेश्चन नंबर 39 देखते हैं बच्चा पार्टी। 39 का which of the following not an application, application of PCR. ठीक है, gene amplification, purification, isolation protein, बिल्कुल सर ये प्यूरिफिकेशन नहीं करता है। डी डिटेक्शन द जीन म्यूटेशन सही है सर, मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस में यूज होता है, ये भी सही है सर। नेक्स्ट यहाँ पर क्या कह रहा है, नेक्स्ट कह रहा है sir PBR three twenty two PST restriction enzyme site within the gene ampicillin are confirm ampicillin resistance. If the gene is using the insertion of beta galactosidase production, recombinant plasmid insert the E. coli strand. ठीक है सर, तो यहाँ पर क्या रहा है सर, अगर इंसर्ट हो जाएगा तो transfer the cell will have ability to resisting ampicillin and the produce of beta galactosidase. नहीं sir, it will lead to the lysis of the host cell, नहीं होगा। देन, uh, कह रहा है sir it will able to produce, कह रहा है कि plasmid PBR three twenty two PST restriction enzyme site where gene MPRR confirm, uh, are confirm. ठीक है सर, ओके। देन कह रहा है कि ampicillin resistant, if the enzyme used to the inserting the gene beta galactosidase produce recombinant plasmid inside the E. coli strand. Yes, बिल्कुल sir, it will not able to confirm the ampicillin resistant gene in the host cell. Then यहाँ पर क्या रहा sir, during the process of gene amplification using the PCR, if very high temperature is not maintained in the beginning, then the what is the PCR effect this? कह रहा है कि तो इस प्रोसेस में क्या होगा सर, डीनेचुरेशन नहीं होगा। कौन सा प्रोसेस इफेक्ट हो जाएगा, डीनेचुरेशन का प्रोसेस परफॉर्म नहीं हो पाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है सर यहाँ पर, कह रहा है during the purification of process recombinant DNA technology additional chilled ethanol precipitate. Chilled ethanol किसे प्रेसिपिटेट करता है, डीएनए को प्रेसिपिटेट कराता है। किसको प्रेसिपिटेट कराता है, डीएनए को प्रेसिपिटेट कराएगा। नेक्स्ट कह रहा है sir specific recognition sequence identify the endonuclease make the cut the specific position of the DNA, that is a palindromic nucleoside sequence. Okazaki fragment तो रेप्लिकेशन में बनते हैं सर। हाँ राम मिश्रा, हाँ ऑफलाइन क्लास भी है। देन इसके बाद देखो क्या कह रहा है, गिवन बिलो क्या एसर्शन रीजन की बात कर रहा है सर। कह रहा है सर यहाँ पर, यहाँ पर कह रहा है सर कि, अ, polymer chain reaction using DNA amplification सही है सर। एंड कह रहा है amplification resistance using the selectable marker check to transformation सही है, लेकिन दोनों एक दूसरे का एक्सप्लेनेशन नहीं है। आंसर जाएगा फर्स्ट। सर नहीं मिलता है टेलीग्राम पर, मिल जाएगा बच्चा, मिल जाएगा, मिल जाएगा। अगला देखिए कह रहा है क्वेश्चन नंबर 45, क्वेश्चन नंबर 45, which one of following statement not true regarding the gel electrophoresis. कौन सा सही नहीं है? Gel electrophoresis DNA fragment stand by using the ethidium bromide सही है। Presence of chromogenic substance give to the blue colour, ये गलत हो गया सर, सेकंड वाला गलत हो गया सर।
हाँ ऑफलाइन क्लास होगी सर। देन इसके बाद होगा यहाँ पर क्या करा, if the following palindromic sequence DNA which can cut easily to particular restriction enzyme, कह रहा है इनमें से कौन है जो इजीली कट होगा, G A T T C and C C T A G G G, ठीक है। तो आंसर जाएगा हमारा फर्स्ट जाएगा सर। आंसर यहाँ पर क्या जाएगा, क्वेश्चन नंबर 46 का आंसर क्या जाएगा सर, फर्स्ट जाएगा। क्वेश्चन हो रहा है यहाँ पर रिपीट, बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई भैया, क्लियर है सर यहाँ तक, डन है भैया। देन यहाँ पर देखते हैं सर नेक्स्ट हमारा, नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है sir, wait a minute, just wait a minute. Question है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13। चलिए बताइए क्वेश्चन नंबर 13 पे आइए सर। बीटी, बीटी से है सर, बीटी से क्वेश्चन है, एप्लीकेशन से, एप्लीकेशन से है। बताइए BT in the BT cotton, BT toxin present in the plant tissue, protoxin converted in the active toxin due to the active toxin किस वजह से ये एक्टिव टॉक्सिन में कन्वर्ट होता है और किस वजह से हो रहा है? एसिडिक पीएच इंसेक्ट गट गलत है सर, अल्कलाइन पीएच, कैसी pH? Alkaline pH in the gut of the insect, first जाएगा सर। देन करा crop engineer for the phosphate resistant tolerance to the 40, तो ये किसका होगा? हर्बिसाइड्स के लिए होगा। नेक्स्ट कह रहा है question number 15, golden rice is genetically modified crop and carbon the gene, इसमें क्या होता है सर? इसमें होता है विटामिन ए होता है। क्या होता है सर? विटामिन ए आपके गोल्डन राइस में सबसे ज्यादा होता है सर। देन इसके बाद कह रहा है next question, which part of the tobacco plant infected by Meloidogyne incognita, root part इसका इफेक्ट होता है सर, आंसर डी जाएगा। In the two polypeptide of human insulin link together by the disulphide bond, answer जाएगा 4 सर। देन इसके बाद देखते हैं next question, which kind of therapy और nineteen, 1994 year old adenosine deaminase deficiency radiotherapy gene therapy दी गई थी। कौन सी therapy? Gene therapy. Chemotherapy, immunotherapy, radiotherapy तो कैंसर में देते हैं। देन इसके बाद कह रहा है sir which of the following, which of the following, yes याद रखिएगा, which of the following, which of the following बेटा जी, which of the following is commonly used for the vector introducing the DNA fragment the human lymphocyte, कौन सा वेक्टर यूज किया था? रेट्रोवायरस यूज किया गया था, सीडीएनए याद कर रखिएगा सर यहाँ पर। In India the organisation specially assigned the safety of introduction of the genetically modified organism organism in the public use, genetically engineer approval committee, that is a GAC, answer जाएगा यहाँ पर फर्स्ट सर। नेक्स्ट कह रहा है यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, using the bio resources by the multinational companies and organise without authorisation and तो हो गया तुम्हारा बायो पायरेसी। आंसर यहाँ पर क्या जाएगा? Biopiracy, that is the fourth. Then इसके बाद क्या next question, new variety of the rice was prepared, patent in the foreign company and the through the variety of have been present in India a long time, that is a basmati rice, है ना। अमेरिकन ट्रेडमार्क में उसने उसे क्या कराया था, रजिस्टर्ड कराया था। What is the what triggers the activity of the protoxin of the active B toxin Bacillus thuringiensis bollworm? तो किस वजह से वो एक्टिवेट होता है? ये एक्टिवेट होता है alkaline pH of the midgut. तो आंसर जाएगा हमारा थर्ड। आंसर यहाँ पर क्या जाएगा? थर्ड जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है sir which of the following true for the golden rice? It is the a vitamin A induced with the gene forming the, तो यहाँ पर कह रहा है सर पहला ही सही हो जाएगा सर। नेक्स्ट यहाँ पर कह रहा है, नेक्स्ट यहाँ पर आपको मैचिंग करनी है सर। मैचिंग करना, बीटी कॉटन जो होता है बैसिलस थुरिंजिएंसिस से मिलता है। एडेनोसिन, एडेनोसिन किसमें? जीन थेरेपी में, आरएनएआई सेलुलर डिफेंस मैकेनिज्म है, पीसीआर, एचआईवी डिटेक्शन में। आंसर जाएगा हमारा थर्ड, आंसर जाएगा यहाँ पर थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए sir, which are the following statement is not correct? कह रहा है sir functional of insulin has A and B link together by the hydrogen bond, गलत हो गया भैया, by the disulphide bond, answer यहाँ पर फर्स्ट जाएगा। Genetically engineered insulin proceed in the E coli, सही है sir. In man insulin is synthesized by pro insulin and the pro insulin has extra polypeptide that is C peptide sir. Next कह रहा है sir question number 27, BT cotton variety have the developed by the introduction of toxin in the Bacillus thuringiensis resistance. तो यहाँ पर, यहाँ पर क्या दे रहा है sir, that is a insect pest, answer जाएगा हमारा सी। देन यहाँ पर क्या रहा है next question, Bacillus thuringiensis, Bacillus thuringiensis क्या है सर? क्राई प्रोटीन, आंसर जाएगा 4। Thermus aquaticus, Thermus aquaticus DNA polymerase, answer जाएगा थर्ड। एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियंस क्या है सर? क्लोनिंग वेक्टर है, फर्स्ट जाएगा। एंड साल्मोनेला टाइफी कंस्ट्रक्टर रिकॉन्ड, तो यहाँ जाएगा हमारा सेकंड। तो आंसर चला गया हमारा fourth, fourth, third, first and second. बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई सर? नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है when the gene target the involving the gene amplification in the attempt in the individual's tissue treating the disease is known as, इसे हम लोग क्या कहते हैं? इसे हम लोग कहते हैं gene therapy. Answer is the first. इसे हम लोग क्या कहेंगे सर? इसे हम लोग कहेंगे जीन थेरेपी। क्लियर है सर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? कह रहा है nowadays the possible detecting the mutation gene causing the cancer by allowing the radio probe in the hybridization company hybridization com, uh, complication DNA in the cloning the cell followed by its the detection using the radioautography because because mutation gene complete the cleaning appear नहीं, clean तो appear नहीं करेगा, नहीं appear करेगा। Mutation gene does not appear the photographic plate and the probe have no complementary with. Answer जाएगा यहाँ पर सेकंड, आंसर जाएगा यहाँ पर सेकंड जाएगा, answer is the second. Next देखते हैं सर। नेक्स्ट कह रहा है sir with regard the insulin choose the correct option. C peptide is not present the mature, मैं कह रहा है यहाँ पर आ, आपका गुड मॉर्निंग सर,
क्या हाल है सर? जय हिंद बच्चों, क्या हाल चाल बेटा, क्या हाल चाल?
क्या हाल चाल? कमेंट नहीं आ रहा है भाई? कहाँ आ रहा है भाई? कमेंट आगे नहीं बढ़ रहा है।
इसके रुके हुए हैं।
बेटा देखे बोल देते हो भैया। अच्छे हैं। मगर धरती की बेचैनी को बस बादल समझता है, स्टेथोस्कोप की बेचैनी केवल new light समझता है। क्यों भैया? अच्छा सुनो भाई, बढ़िया बढ़िया, मस्त मस्त, जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद। अच्छा बेटा, जो आपकी डिमांड थी ना, आपकी डिमांड थी कि सर केमिस्ट्री और फिजिक्स में भी क्वेश्चन पूछने वाला सेशन करा दीजिए, ठीक है ना? तो आज बेटा मीटिंग करके ये सेशन करा रहे हैं, polymer, environmental chemistry, everyday life, biomolecule और साथ में ग्रुप हाइड्रोजन। तो ये सब बेटा पूछने वाली सीरीज शुरू करने जा रहे हैं। बताइए कैसा रहेगा? नींद तो हमें भी नहीं आ रही ब्रजेश, कैसा रहेगा जल्दी बताइए। और लास्ट में यही होता है, भूल गए सब कुछ, याद नहीं अब कुछ, एकदम सही रहेगा। तो बेटा आप लोग जो भी कहोगे सब करेंगे। एक पेपर ओवरसीज का हुआ था, नेट से निकाल के सॉल्व कर लेना। नमस्ते। चलिए तो आज ये कर लीजिए। आज के बाद तो हमें लगता है बायोटेक के बाद क्या इकोलॉजी बचा है बस।
जी सर, बस दो दिन।
तो इकोलॉजी का एक सेशन करने के बाद और आज शाम को जेनेटिक्स, बायोटेक, इवोल्यूशन, मॉलिक्यूलर, ये सब होगा रैपिड फायर, ठीक है। चलिए सर का सेशन करिए। और बेटा पंद्रह दिन बाद कुछ नहीं बचना हम लोगों के हाथ में, इसलिए खूब कायदे से जुट जाइए। थैंक यू बेटा, जय हिंद, हैव ए वंडरफुल डे।
ठीक है सर। तो वे क्वेश्चन सर ये यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 31 में भी regard to the insulin choose the correct option. यहाँ पर कह रहा है कि, अ, इसमें से कौन सा ऑप्शन है जो आपके फोर ऑप्शंस दिए गए इनमें से कौन सा करेक्ट है। C peptide is not present in the mature insulin. कह रहा है कि जो सी पेप्टाइड है वो मैच्योर इंसुलिन में प्रेजेंट नहीं होगा। तो सर ये बात तो सही है सर। इंसुलिन, देन कह रहा है C, the insulin produce by the recombinant DNA technology has the C peptide, तो ये गलत। Insulin produce by the R DNA technology गलत हो गया सर। द नहीं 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 हाँ, Regard insulin, choose the correct option, ठीक है, हाँ। Then pro insulin has the C peptide, ठीक है, सो प्रो इंसुलिन जो है वो सी पेप्टाइड रखता है, सही बात है। And the A and B peptide of insulin in, in interconnected by disulphide bond. A and B peptide are insulin are interconnected by disulphide bridge, तो ये भी हो गया हमारा सही। तो आंसर क्या जाएगा आप बताइए, आंसर क्या जाएगा ये आप बताएँगे। आंसर जाएगा B, second option is right. Very good बच्चा पार्टी, बहुत अच्छे, डन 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 डन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। हाँ, for the effect of treatment of disease, early diagnosis, understanding is the pathophysiology is a very important. Which of the following molecular diagnostic technique is very useful in early detection? Southern blotting, ELISA, hybridization technique, Western blotting. इनमें से क्या होगा? That is ELISA, uh, southern blotting, uh, western blotting. इसके लिए, इसके लिए आप याद रखिएगा snow drop, drop. Southern blotting for DNA, northern blotting for RNA, western blotting for protein. तो यहाँ पर ये हो गया सर। नेक्स्ट कह रहा है सर क्वेश्चन हमारा है 33, um, adenosine deaminase deficiency result into the, लो भैया deficiency of immune system, answer जाएगा हमारा, आंसर जाएगा हमारा क्या, फोर्थ जाएगा। डन सर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा transposon can use to during the which of the following, किसमें यूज होते हैं ट्रांसपोजन बताइए भैया। जीन, जीन साइलेंसिंग में, आरएनए इंटरफेरेंस में यूज होते हैं। तो आंसर यहाँ पर क्या जाएगा, फर्स्ट जाएगा। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई, क्लियर है भैया, डन है भैया। नेक्स्ट देखते हैं बच्चा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, gene therapy adenosine deaminase deficiency patient require the periodic fusion of genetically engineered lymphocyte because gene isolated from marrow produce the AD, ADS induced into the cell embryonic stage, नहीं, lymphocyte from the patient blood grow in the culture outside the body. Uh, okay, then कह रहा है sir genetic engineering lymphocyte are not uh, not immortal. तो यहाँ पर बेसिकली क्या कह रहा है, यहाँ पर कह रहा है पेशेंट रिक्वायर पीरियोडिक, क्यों, हाँ तो कह रहा है genetic engineering lymphocyte are, are not immortal cell. तो आंसर यहाँ जाएगा थर्ड, क्योंकि अगर इमोर्टल होती तो फिर हमें बार बार उसे पीरियोडिक, अ, ट्रांसफ्यूजन करना नहीं पड़ता सर, है ना, तो वो परमानेंट सोल्यूशन हो जाता। ठीक है सर, चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं सर, क्वेश्चन है हमारा statement regarding the human insulin. Human insulin is given below, which statement is or correct for the gen, uh, which statement correct about the genetically statement regarding the human insulin are given below. ठीक है, which statement are correct about the genetically engineered insulin. ठीक है सर, चलिए कह रहा pro insulin contain the extra copy of C peptide, तो भैया गलत हो गया सर। सर जो हमारा जो जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन होता है उसमें तो सी पेप्टाइड बनता ही नहीं है, उसमें तो केवल ए पेप्टाइड और बी पेप्टाइड बनाते हैं। किसने बनाई थी वो? वो बनाई थी तुम्हारे वो बनाई थी किसने? वो बनाई थी तुम्हारी किसने? वो बनाई थी एली, एली लिली ने। तो पहला ऑप्शन तो गलत हो गया। कह रहा है A peptide and B peptide chain insulin are produce separately, E coli stand the combined creating disulphide bond, तो बी तो सही हो गया। Insulin treating the diabetes status on the cattles and pigs, ये तो गलत हो गया सर, है ना, ये तो हम डीएनए रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी के थ्रू बनाते हैं। Pro hormone insulin leading the process of converter into the mature function hormone, नहीं सर गलत हो गया। देन कह रहा some patient develop the allergic reaction of foreign insulin, ये भी यहाँ पर गलत हो गया। तो आंसर यहाँ पर जाएगा केवल फर्स्ट, और आप सभी लोगों ने गलत कर दिया ये क्वेश्चन। आंसर यहाँ पर फर्स्ट जाएगा, नहीं सी जाएगा, ठीक है ना सर। आपने शायद ध्यान से पढ़ा नहीं क्वेश्चन को। यहाँ पर नहीं कह रहा है कि जेनेटिकली इंजीनियर्ड जो इंसुलिन है उसकी बात कर रहा है, नेचुरल इंसुलिन की बात नहीं कर रहा है। बात समझ में आई कि नहीं? तो यहाँ पर एक गुगली हो गई, आप समझिएगा सर। इस बार का एक क्वेश्चन था सर, बढ़िया क्वेश्चन था, धमाकेदार क्वेश्चन था। तो कल एक दिन का लोचा हो गया साहब, है ना, थोड़ा सा कोशिश मैंने की लेकिन सर फिर तबीयत की वजह से नहीं हो पाया सर, तो एक दिन हम लोग बैक में चले गए। लेकिन फिर भी अब हम लोग जो है आज हम लोगों ने बायोटेक्नोलॉजी कंप्लीट कर लिया। नेक्स्ट टू डेज और यानी कि हम लोग जो काम पूरा करने वाले थे ट्वेंटी थ्री तक, सॉरी ट्वेंटी टू तक, अब एक दिन और आगे बढ़ गया। तो कल हम लोग करेंगे आपका ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन, देन करेंगे इकोसिस्टम, और देन उसके बाद करेंगे बायोडाइवर्सिटी एंड एनवायरमेंटल इश्यूज, और हमारी एनसीईआरटी हो जाएगी कंप्लीट। हमारी टेस्ट जो सीरीज है two chapters per day with line by line and by PYQs। और कैसा लग रहा है सेशन, कैसी लग रही है आपको मेहनत, आपका कुछ बेनिफिट हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है, बताइए कमेंट बॉक्स में। मिलते हैं सर कल के सेशन में सेवन थर्टी पे। जय हिंद, जय Bharat, have a nice day.
शाम को।